अगर हम सौ नंबर पर फ़ोन करें तो क्या कोई खबर मिल सकती है? हाँ, अगर एक्सीडेंट हुआ है तो मिल सकती है। अच्छा, तो मैं करती हूँ। वहाँ उपलब्ध लैंडलाइन से उसने सौ नंबर डायल किया। जवाब मिलने पर उसने अपना परिचय दिया, पता और फ़ोन नंबर बताया और आज हुए रात को एक्सीडेंट के बारे में पूछा। कई सारे एक्सीडेंट की रिपोर्ट बताई गई, लेकिन उनमें से कोई भी सदानंद पुणेकर नहीं था। उसने फ़ोन रख दिया। तुम बेकार में परेशान हो रही हो, साहब आ जाएंगे, कई बार वो घर लेट आते हैं। मैं बीवी हूँ, मेरी फ़िक्र तुम्हारे बराबर जैसी नहीं हो सकती। मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी, मेरा सब कुछ लुट जाएगा। अरे ऐसी बातें आप क्यों कर रहे हो, आ जाएंगे। लौटने को बोल के गए ना तो लौटे, ऐसा पहला मौका है। खास मेहमान की खातिर ना लौटे, ऐसा पहला मौका है। वकील साहब, पहले कभी मेरे भीतर ऐसा गुबार नहीं उठा जैसा आज उठ रहा है। जब से उन्होंने मुझे सोनाटा गिफ्ट दी है ना, मैं शर्म और संकोच से पानी पानी हुई जा रही हूँ। मुझे लगने लगा था कि एक मैं हंड्रेड परसेंट वाइफ बन के नहीं दिखा रही थी। मैंने हंड्रेड परसेंट वाइफ बनने का दृढ़ निश्चय ही किया था कि अब हम उन्हें कहाँ तलाश करेंगे, कहीं गोरई तो नहीं चले गए। जब यहाँ के लिए बोला था तो गोरई जाने का क्या मतलब। देखो तुम इत्मीनान से यहाँ बैठो, फिक्र नहीं करो, मैं तीनों जगह तलाश करके आता हूँ। नहीं, मैं साथ चलूँगी, मेरे दिल को चैन नहीं मिलेगा। ठीक है, पहले हम ग्रांट रोड चलते हैं, इस उम्मीद में कि कहीं कोई काम आन पड़ा हो जिस वजह से वो ऑफिस खोलना पड़ गया हो। वहाँ नहीं हुए तो लोकल नाइट क्लब में फ़ोन लगाएंगे और एक दो वाकिफ़ का उनसे पूछता है। ठीक है, और आखिर में गोरई चलेंगे। ओके, हे भगवान मेरे पति की रक्षा करना। चलो। पुणेकर ने हेडफोन उतारा, स्नूपर ऑफ किया, बत्तियाँ जलाई। उस घड़ी उसके चेहरे पर गहन गंभीरता के भाव थे। अब आगे? सिंगला ने बोला। हाँ, किस बाबत? आपको मालूम है किस बाबत? अभी जो स्नूपर पर सुनाई दिया उस बाबत। हंड्रेड परसेंट वाइफ के खालिस जज्बात की बाबत। हम्म, तुम जानते हो फरेब है। नहीं, हृदय परिवर्तन होते देर क्या लगती है। सब ड्रामा था जिसमें उसने अति कर दी। She over did it. उसे किसी तरह भीतर मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया था, इसलिए उसने ये पैतरा बदला था। चालाक औरत है वो, कैसे भी हालात को अपने हक में कैश करने की उसे ट्रेनिंग है। जो बकवास उसने की मुझे पूरी तरह से गुमराह करने के लिए की। मैं हकीकत से भी वाकिफ़ हुआ होता तो शायद गुमराह हो जाता, लेकिन मैं तो उसके किरदार को शुरू से समझे बैठा हूँ, उसकी जात औकात से शुरू से वाकिफ़ हूँ। अब अब आप क्या करेंगे? मैं हाँ, उसके साथ वही गेम खेलूँगा जो उसने मेरे साथ खेलने की कोशिश की है। फिर खल्लास। ओह, लेकिन पहला काम पहला काम हम्म, पहले तुम बॉटम्स अप। सिंगला ने लास्ट सपर की तरह अपना गिलास खाली किया।
नीचे कंपाउंड में पहुंचकर नमिता और कोठारी कोठारी की कार में सवार हुई। कोठारी ने कार का इंजन स्टार्ट किया। ठहरो, इंजन बंद करो। एक बार पार्किंग का चक्कर लगाकर आओ, देखो उसकी कार है यहाँ। क्या बात करती हो? जिस शख्स के बारे में तुम कहती हो कि वो फ्लैट में छुप के बैठा है, वो अपनी यहाँ मौजूदगी के इश्तिहार के तौर पर अपनी कार पार्किंग में छोड़ेगा? देखने में क्या हर्ज है? अगर तुम नहीं जा सकते तो मैं जाती हूँ। अच्छा अच्छा। वो कार से बाहर निकला। पीछे नमिता ने अपने हैंडबैग में से सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकाला और नर्वस भाव से एक सिगरेट सुलगाया। उसका दिल लरज़ रहा था। बार बार उसके जहन में ये ख्याल उठ रहा था कि उसके लिए आगे एक बहुत बड़ी सांसद मुंह बाहें खड़ी थी। जो काम अभी थोड़ी देर पहले तक मामूली लग रहा था, अब वो उसे पेचीदगियों से भरा हुआ लग रहा था। कोठारी सब ठीक कर देगा, उसने अपने आप को आश्वासन दिया। दस साल से सदा के लिए सब ठीक करता चला आ रहा था, तो क्या अब अपने लिए सब ठीक नहीं कर सकता था? अपने लिए? बराबर अपने लिए? सदा का कहर अगर उस पर, अपनी बीवी पर बरपता तो क्या वो बीवी का यार अछूता रह जाता? उस घड़ी एक साल पहले का वो नज़ारा उसके जहन पर उभरा, जबकि कोठारी ने पहली बार शादी से पहले की उन दोनों की यारी को पुनर्जीवित करने की कोशिश की थी। वो कॉटेज में अकेली थी जब कोठारी सड़क के रास्ते कॉल बेल बजाकर आने की जगह बीच के रास्ते टेरेस की सीढ़ियाँ चढ़कर वहाँ पहुँचा था। सदा का गोरई का कॉटेज यूँ बना हुआ था कि वो उसके मेन एंट्रेंस की तरफ से तो सड़क के लेवल पर था, लेकिन पिछवाड़े के टेरेस बीच के लेवल से बहुत ऊंची थी और उधर से टेरेस पर पहुंचने के लिए लकड़ी की बाईस सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती थी। वो स्विम सूट में था, सर से पाँव तक भीगा हुआ। थक गया, स्विमिंग करता जोश में समुद्र में बहुत आगे निकल गया। पब्लिक बीच के रास्ते अपने कॉटेज पर पहुंचता तो पता नहीं पहुंच पाता भी या नहीं, इसलिए तुम लोगों के प्राइवेट बीच से शॉर्टकट मारा। गुस्ताखी माफ़। उसने अनमने भाव से सर हिलाया। लगता है साहब घर पर नहीं। तुम्हें मालूम है घर पर नहीं, वरना तुम्हारे यूँ आने की हिम्मत ना होती। वो फिर हंसा। तुम्हारे यहाँ मेहमानों को कोई ड्रिंक पेश करने का रिवाज नहीं? तब तक टेरिस पर उसने उसके सर से पाँव तक हाथ लहराया। यूं ही खड़े रहोगे? नहीं, भीतर चलता हूँ। पागल हो क्या? मिसेस रोटोलो देखेंगी तो क्या सोचेंगी? वो तो हमेशा सोचती रहती हैं, वो सदा ही देखती रहती हैं, उनका काम ही क्या है। फिर वो उससे पहले भीतर ड्राइंग रूम की ओर चल दिया, जहाँ की बार था। वो उसके पीछे लपकी। दोनों आगे पीछे भीतर पहुँचे तो कोठारी रास्ते में ही ठिठका, घूमा और फिर बाज की तरह झपट्टा मार के उसने उसे दबोच लिया। पागल हो गए क्या? छोड़ो मुझे। नहीं, पूरे दो साल हो गए, मैं अब और सब्र नहीं कर सकता। अरे इडियट, खसम का कितना सगा बनेगी, कब तक उसकी सगी बनी रहेगी? इस वक्त घर पर नौकर होते हैं, कोई भी आ जाएगा। कोठारी ने फ़ौरन उसे छोड़ा और शाम को मैं आता हूँ कहकर वो वहाँ से चला गया। क्या? शाम को वो यहाँ नहीं होगा, मुझे उसके शेड्यूल की पहले से खबर है। दस बजे से पहले वो नहीं लौटेगा, समझ गई?
और उसे बोलने का मौका दिए बिना वो वहाँ से चला गया। शाम आठ बजे जब वो वहाँ पहुँचा, तब वो उससे ज़्यादा बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रही थी। मेन डोर बंद होते ही दोनों एक दूसरे से लिपट गए। फिर कोठारी ने वहीं फर्श पर उसे ढेर किया। और फिर वो चला गया। एक बुझी हुई आँख को कुरेद कर और शोला भड़का कर। फिर वैसा ही दाव सात आठ दिन बाद लगा। उसके बाद डेढ़ महीना वो एक दूसरे के करीब ना फटक पाए। अब एक बार शुरुआत हो जाने के बाद नमिता को वो बात सख्त नाकाबिले बर्दाश्त लगी। फिर कोठारी ने वो जुगत की जिसने, जिससे पता चला कि कैसा वो जुगाड़ू आदमी था और क्यों वो ट्रबल शूटर कहलाता था। दो मेहमानों के साथ पांच जनों की टेरेस पर पार्टी हुई। आधी रात को मेहमान रुखसत होने लगे तो उन्हें सी ऑफ करने की जिम्मेदारी कोठारी ने निभाई। वो वापस लौटा तो उसने पुणेकर को छाती पर सर डाले कुर्सी पर लुढ़का हुआ पाया। कोठारी ने उसे नाम लेकर पुकारा। कान के पास मुंह ले जाकर आवाज़ें दी। वहाँ पकड़कर झिंझोड़ा, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ। दोनों की निगाहें मिली। नमिता ने एक उंगली से ऊपर की तरफ इशारा किया। कोठारी ने सहमति में सर हिलाया। फिर पुणेकर को कुर्सी पर से उठाकर अपने कंधे पर लादा और उसे भीतर को ले चला। उस रोज़ उसने नमिता को ड्राइंग रूम के कारपेट पर ढेर करने के बाद उसके कपड़े फाड़ने में कसर न छोड़ी और नमिता ने कोई एतराज़ नहीं किया, लेकिन गिला बार बार किया। हर बार नमिता ने अपने पति की मौत की कामना की। आखिर उसे एहसास हुआ कि कामना से मनमाफिक काम नहीं होते। तब एक रोज़ उसने कामना से ताल्लुक़ रखती चर्चा उसके और कोठारी के बीच अपने आप छिड़ गई। वो पुणेकर को टेरेस पर से उठाकर ऊपर बेडरूम में छोड़कर आया तो उसने फ़ौरन उस पर झपट्टा मारने की कोशिश नहीं की। दो हार्ट अटैक झेल चुका ये आदमी इतना हैवी ड्रिंकर, ये मरेगा? मेरे को भी यही चिंता है। गलत चिंता है। तुझे ये चिंता होनी चाहिए कि नहीं मरेगा, जल्दी नहीं मरेगा। मतलब? बुढ़िया आ गई तो फिर ये मरा तो क्या मरा? क्या? हुस्न की दौलत पर सांप कुंडली मारे बैठा हो तो दानिशमंदी किस बात में होती है? किस बात में? वक्त रहते सांप का फन कुचलने में होती है। मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। तेरा ये काम मैं कर देता हूँ ना, मैं सोच लेता हूँ। नहीं, कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसा कुछ नहीं कर सकते। अरे हम कहाँ कुछ कर रहे हैं, जो कर रहा है वो खुद कर रहा है, हम तो बस थोड़ा सा उसे आगे बढ़ाएंगे। तुम वही कह रहे हो ना जो मैं समझ रही हूँ? कत्ल? हाँ, इरादा तो यही है। मैं नहीं कर सकती, तुम कर सकते हो? नहीं तो फिर हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, जो करेगा कोई और करेगा। सुपारी? इतने बड़े गैंगस्टर की तुम सुपारी दोगे और कौन उठाएगा इसकी सुपारी? हम्म, बलि का बकरा। इसके लिए हमें एक जमू, जमूरा फिट करना होगा। और जानते हो वो कौन हो सकता है? Doctor Praful Singla MS family physician. तदुपरांत कोठारी के सौजन्य से उसकी ज़िंदगी में डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला की एंट्री हुई। उसके बाद तब तक जो हुआ सब हिस्ट्री था। वो नया सिगरेट सुलगाने जा ही रही थी कि उसने कोठारी को लौटते देखा। उसने पैकेट और लाइटर को वापस हैंडबैग के हवाले किया। वैन यहाँ नहीं है उसकी। और मैंने डोरमैन से भी पूछा। वो कहता है कि पीछे पुणे का साहब यहाँ नहीं आया था। अब क्या कहती हो? तुम्हें अभी भी यकीन है वो ऊपर है? हाँ। और हम उसकी तलाश में निकल रहे हैं? पागल हो रहे हो क्या? हम ये जानने के लिए निकल रहे हैं कि महामाया में आखिर क्या हुआ था। फिर फिर की फिर देखेंगे। हम्म पुणेकर किसी फ्राक में है तो वो फ्लैट में नहीं टिकने वाला। तो हम यहीं रुकते हैं। वो हमें जाता दिखाई दिया तो ये इस बात की तस्दीक होगी कि वो ऊपर फ्लैट में था और महामाया में वो नहीं डॉक्टर मरा। नॉनसेंस। अभी मैं उसे ये बात परोस के आई हूँ कि मैं उसके किसी अनिष्ट की आशंका से मरी जा रही हूँ। उसकी तलाश में सारी मुंबई छान मारने पर आमादा हूँ। उसने हमें यहाँ देख लिया तो? कैसे देख लेगा? तुम बोलो, निकलो यहाँ से। कोठारी ने इंजन फिर स्टार्ट किया और कार को गियर में डालकर कंपाउंड से बाहर निकला। महामाया? हाँ। कोठारी ने सहमति में सर हिलाया, उसने कार को स्पीड दी। खामोशी से कार माटुंगा के रास्ते पर दौड़ती रही। कार जैकब सर्कल से गुजरी तो नमिता ने बोला, रुको। क्या हुआ? यहीं, बाजू में लगाओ। कोठारी ने आदेश का पालन किया। नर्वस भाव से नमिता ने अपना हैंडबैग खोला, फिर उसमें से सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकाला। उसने एक सिगरेट सुलगाया, पैकेट और लाइटर को कोठारी के सामने डैशबोर्ड पर रख दिया। कोठारी ने पैकेट की ओर हाथ बढ़ाने की कोशिश नहीं की। वो अपलक कश लगाती नमिता को देख रहा था। मेरा क्या होगा? क्या? मेरे एक्सपोज हो जाने के बाद मेरा क्या होगा? तुम्हारा एक्सपोजर से क्या मतलब? एक्सपोज होगा तो डॉक्टर सिंगला होगा ना, बल्कि हो चुका होगा। अपनी ज़रूरत का खामियाजा भी भुगत रहा होगा। जब तुम्हें गारंटी है कि फ्लैट में सदा था तो महामाया में जो गोली चली उसका शिकार तो वो हुआ। ऐसा नहीं हुआ तो वो सदा के फ्लैट में छुपा बैठा होने का तो कोई मतलब ही नहीं। नहीं, मैं कुछ और सोच रही हूँ। सदा के गायब होने की कोई और ही कारोबारी वजह है। उसके फ्लैट में छुप के बैठे होने की भी कोई और ही वजह है। कारोबारी, फ्लैट में वो बराबर था, लेकिन स्नूपर वाली बात मेरा वहम हो सकता है। तो सिंगला कहाँ गया? याद करो, तुमने कहा था ना, वो शायद डर के मारे भाग गया। हाँ, वो महामाया पहुंचा ही नहीं, पहले ही डर के भाग गया। तो इसका मतलब ये कि महामाया में कुछ हुआ ही नहीं? हाँ। तो फिर सिक्योरिटी ऑफिसर ने ये क्यों कहा कि वहाँ स्वेट नंबर 102 में खून हो गया? उससे कहलवाया गया है, सदा ऐसा बराबर कर सकता है।
तो पागल है और मुझे भी पागल करके छोड़ेगी। खुद एक बात कहती है और फिर उसे काटने लगती है। ऊपर से ऐसी बातों का तुझे कोई तजुर्बा नहीं। तुम्हें है? बराबर है। ऐसे तो मैं तेरे हस्बैंड का ट्रबल शूटर नहीं हूँ। मेरा तजुर्बा कहता है कि वहाँ माँ महामाया में पुणेकर ने डॉक्टर को मार डाला। वहाँ जो मरा वो हमारा नालायक इनएफिशिएंट जमूरा था। जिसने मारा वो तेरा हस्बैंड था। ये एक्सप्लेनेशन है इस घिचपिच का, समझी? सिंगला सदानंद पुणेकर को मार नहीं पाया और इसलिए वो भाग गया, उसका कोई अता पता नहीं। और सदा कहाँ है? खुद बोला ना फ्लैट में छुप कर बैठा है। पर छः घंटे होने वाले हैं उस वारदात को। अगर फ्लैट में छुपा होने का कोई सबूत नहीं है। अरे है कैसे नहीं, वो मैंने स्विच जो मुझे ऑन मिला। इस बात से ये साबित होता है कि वो कभी वहाँ अकेला लौटा था। ऐसा कभी भी हुआ हो सकता है। उसके महामाया पहुँचने से पहले भी तो हो सकता है। सदा फ्लैट में नहीं था तो कहाँ है? वो महामाया में है। हाँ, महामाया में। किसी को शूट कर देना या मच्छर मसल देना एक बात नहीं होती। वो वहाँ क्लीनिंग ऑपरेशन में बिज़ी होगा। अपने डिमोलिशन स्क्वाड को महामाया तलब करके उसने स्वेट से, स्वेट नंबर 102 से वारदात का नामो निशान मिटा रहा होगा। अभी तक? हाँ, अभी से थोड़ी देर पहले तक। लाश गायब करना कोई हंसी खेल नहीं होता। क्या पता उसके आदमी डॉक्टर के टुकड़े टुकड़े करके उसे पैक कर रहे हों, किस्तों में होटल से निकाल के कहीं ठिकाने लगा रहे हों। जब सिक्योरिटी ऑफिसर को खून की बाबत मालूम है तो उसे ड्रिल का क्या फ़ायदा? उससे अपना मुंह बंद रखने की बाबत हिदायत बाद में मिली होगी। अभी वहाँ जाके इस बाबत दरियाफ्त करेंगे तो यही पता लगेगा कि वहाँ कुछ नहीं हुआ। अच्छा, हाँ, चलो मैंने तुम्हारी बात मानी। फिर डॉक्टर वहाँ मारने की जगह खुद मारा गया। सदा ने उसकी लाश को चुपचाप ठिकाने लगवा दिया और जाहिर किया कि वहाँ कुछ हुआ ही नहीं। इसी वजह से हमें पुलिस फ्लैट पर मेरा इंतज़ार करती नहीं मिली, क्योंकि ज़ाहिरा तौर पर कुछ हुआ ही नहीं। लेकिन कुछ नहीं हुआ था तो बरकरार रखने के लिए क्या उससे भी उम्मीद नहीं की जाती कि वो अपने प्रोग्राम के मुताबिक मराठा मंदिर पहुंचता? वहाँ ना पहुंचता तो तारदेव फ्लैट पर पहुंचता। शायद गोरे ही चला गया हो। क्यों चला गया हो? जब रात को यहाँ रुकने की बात हुई थी तो इतनी दूर कॉटेज पर जाने का क्या मतलब? तुम्हारा मतलब है इस वक्त वो कहाँ होना चाहिए? मुझे तुम्हारी इस बात में दम नहीं लगता। वो फ्लैट में छुपा हुआ था। कहाँ होगा भाई, वो गोरे ही चला गया होगा, उसकी मर्जी। जो कुछ महामाया में बीती उससे वो असल बात समझ चुका होगा। तो हमारा क्या होगा? मेरा यूँ एक्सपोज हो जाने के बाद तुम समझ नहीं रहे हो कि मेरा क्या बनेगा। हम्म, गोली लगे डॉक्टर को। वो असहाय भाव से दांत पीसती बोली, एक सीधे सिंपल काम में फच्चर डाल दिया उसने। तुम्हारी वो ख्वाहिश तो वो पूरी कर गया ना, गोली लगी ना उसे, तभी तो जान से गया। अब चलें? नहीं, अभी रुको।
सुनो, कुछ क्षण की खामोशी के बाद वो बोली, हाँ बोलो। ये महज हमारा कयास है कि वो मरा है, क्या पता असल में ऐसा ना हो। फिर शुरू कर दी तुमने नई कहानी। मुझे लगता है तुम्हारे दिमाग में। तो मुझे जवाब दो, अगर सदा मरा है तो पुलिस फ्लैट पर क्यों नहीं पहुंची? उन्हें अभी तक इस फ्लैट की बाबत खबर ना लगी हो और शायद पुलिस गोरई में मेरा इंतज़ार कर रही हो। और डॉक्टर वो कत्ल के खौफ से कहीं जा छुपा। इस बात से तो तुम भी इत्तेफाक जाहिर कर चुके हो। जब खौफ पर काबू पा जाएगा तो शायद सामने आ जाए। वो अपने मिशन में कामयाब हुआ होता तो उसके कहीं जा छुपने का कोई मतलब नहीं। वो बल्लियाँ उछलता तेरे पास आता और तुझे गुड न्यूज़ देता। वो तुम दोनों के रास्ते की रुकावट को हमेशा के लिए हटा कर आया है। तो फिर तो तो वो गिरफ्तार है? क्या कहने, वो गिरफ्तार होता तो कोई वजह ही नहीं थी कि पुलिस को फ्लैट की तुम लोगों के रात के वहाँ ठहरने के प्रोग्राम की खबर ना होती। फिर भला क्यों वो हमें वहाँ इंतज़ार करते ना मिलते? उफ, असलियत का कैसे पता लगे? तुम चुप करो, मुझे सोचने दो। मैं कुछ सोचूंगा तो बताऊंगा ना। नमिता ने होठ बीच लिए। कितनी ही देर फिर दोनों के बीच खामोशी छाई रही। उस दौरान नमिता ने नया सिगरेट सुलगा लिया। आखिरकार कोठारी ने खामोशी भंग की। मेरा एतबार इसी बात पर है कि पुणेकर के हाथों डॉक्टर का काम हो गया और वो अपने डिमोलिशन स्क्वाड के ज़रिए लाश का, वारदात का नामो निशान मिटवा रहा है या मिटवा चुका है। ओ, फिर तो मैं गई काम से। पूरी बात सुन लो। अगर जो मैं सोच रहा हूँ वो हुआ तो सदा बार बार अपने आप से एक ही सवाल कर रहा होगा, डॉक्टर को महामाया के स्वीट नंबर 102 की खबर कैसे लगी? ये एक ही सवाल क्यों कर रहा होगा? ये सवाल भी तो कर रहा होगा कि ऐन वक्त पर स्वीट में गोली चली होने के बाबत होटल के सिक्योरिटी ऑफिसर को फ़ोन किसने किया? उसका एक ही जवाब है, मुझे उस बाबत कुछ नहीं मालूम। यहाँ हम इस बात को भी कैश कर सकते हैं कि गोली डॉक्टर ने नहीं चलाई थी। ये बात भी यही साबित करती है कि मरा डॉक्टर है। उसकी गन में तो साइलेंसर लगा था। गोली डॉक्टर को चलाने से रोकने के लिए पुणेकर ने चलाई थी और क्योंकि पुणेकर की गन में साइलेंसर नहीं था इसलिए सिक्योरिटी ऑफिसर को गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। लिहाजा उस फ़ोन कॉल से तेरा कोई लेना देना नहीं, उसकी तुझे कोई खबर नहीं। कैसे होती जब तुझे वैसी किसी वारदात की ही खबर नहीं तो फ़ोन कॉल की कैसे खबर होती? गुड। अब पहला सवाल, डॉक्टर को महामाया के स्वीट नंबर 102 की खबर कैसे लगी? इस सिलसिले में पुणेकर की तवज्जो सिर्फ और सिर्फ तेरी तरफ जाएगी। वो तेरे से इस बाबत सवाल करेगा तो तेरा जवाब बड़ा सीधा, सच्चा, मासूम होगा। इत्तेफाक से मुंह से निकल गया।
खामा खा? हम्म कोई शख्स सीक्रेट बात कहे तो बदले में सीक्रेट बात का ज़बान पर आ जाना कोई बड़ी बात नहीं। उसने तेरे पर यह राज उजागर किया कि वो ओमेगा को ज्वाइन कर चुका था, पुणेकर की छत्र छाया में आ चुका था। जवाब में सहज स्वाभाविक भाव से तू पूछ बैठी थी कि इस बाबत उसकी पुणेकर से कहाँ बात हुई थी, ग्रांट रोड ओमेगा के ऑफिस में या महामाया के स्वीट नंबर 102 में? शायद तुझे महामाया के स्वीट का नाम नहीं लेना चाहिए था, लेकिन अफसोस कि ज़बान फिसल गई। मुझे महामाया के स्वीट नंबर 102 की खबर क्यों कर लगी थी? वो सवाल करेगा, ज़रूर करेगा, मैं क्या जवाब दूंगी? कहना उसी से लगी, नशे में था, नशे में वो क्या कुछ कहता है उसे याद रहता है। कहने की कोई वजह तो रही होगी। तूने पूछा कि मंगल, शुक्रवार और इतवार शाम को वो कहाँ जाता था, इसलिए ये बात आगे बढ़ी। हम्म, तू बोलेगी तो वो मानेगा, तू उसकी कमज़ोरी है, तुझे वो शक का फ़ायदा देगा। और फिर ये बात सच भी हो सकती है। इस बाबत सच झूठ की तस्दीक का ज़रिया तो डॉक्टर ही था, जो कि अब ख़त्म हो चुका। हम्म, और जो उसने हरकत की वो वो उसकी अपनी सोची विचारी थी। उसकी अधकचरी सोच के पीछे दोहरी वजह थी और इस हरकत के उसके दो मतलब हल होते थे। तुझे मालूम है कौन से दो? पैसे के लालच में उसने पुणेकर का जमूरा बनना कबूल किया था, लेकिन असल में वो फंस गया महसूस करता था। उसे निजात चाहता था जो उसे नहीं मिल रही थी। मिल सकती थी तो एक ही सूरत में मिल सकती थी, वो उस शख्स को ख़त्म कर देता जिसके हाथों में उसकी लगाम थी। वो पुणेकर को लुढ़काने में कामयाब हो जाता तो तू भी आज़ाद हो जाती और क्या पता आखिरकार हमेशा के लिए उसकी बन जाती। लेकिन अफसोस, वो अपने मिशन में कामयाब नहीं हो सका। बढ़िया, ये तो बेसिक स्टोरी है। तू अपनी अदाकारी से पुणेकर को चित करना, इसमें चार चांद लगाना, ये तो तेरे लिए बाएं हाथ का खेल है। हाँ ठीक है। डॉक्टर सिंगला की कार माहिम क्रीक के पुल पर से गुजर रही थी। रोको, एकाएक पुणेकर ने उससे कहा। सिंगला ने कार को बाजू में करके रोका और गर्दन घुमाकर प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी ओर देखा। कल रात यहाँ पर एक एक्सीडेंट हुआ था। एक ट्रक उसके बेवड़े ड्राइवर के कंट्रोल से निकल गया था और पुल की रेलिंग से यूं जा टकराया था कि ट्रक आधा पुल के नीचे लटक गया था, लेकिन गनीमत थी, उलट कर नीचे समुद्र में नहीं जा गिरा था। बाद में पुलिस की क्रेन ने आकर ट्रक को हटाया था। और आज सुबह मैंने महकमे के वर्करों को रेलिंग की टेम्परेरी मरम्मत करते देखा था। परमानेंट ईश्वर जाने कब होगी। सिंगला ने उलझनपूर्ण भाव से उसकी तरफ देखा। टाइम क्या हुआ है? दो बज चुके हैं। हम्म, इस घड़ी पुल पर ट्रैफिक नहीं, कभी कभार कोई इक्का दुक्का कार या टैक्सी गुजरती है। आ, रेलिंग का टूटा हिस्सा बस थोड़ा ही आगे है। अब वहाँ से जैन के नीचे जा गिरने में कोई दिक्कत तो नहीं होगी? क्या? पुणेकर ने जेब से गन निकाल ली। उसने गन की नाल सिंगला की पसलियों से सटा दी। चलो, और वो फुफकारता सा बोला।
उधर कोठारी ने कार को सड़क के पार महामाया के सामने रोका। तुम यहाँ बैठो, मैं पता करके आता हूँ। नमिता ने सहमति में सर हिलाया। कोठारी कार से बाहर निकला। पीछे अपनी बेचैनी को छुपाने के लिए नमिता सिगरेट सुलगाने में मशगूल हो गई। कोठारी दस मिनट में वापस लौटा। नमिता ने बेचैनी से उसकी ओर देखा। यहाँ से निकल लो, मैं बताता हूँ। कोठारी ने कहा और संजीदगी से कार आगे बढ़ाई। हम गोरई जा रहे हैं। क्या पता चला? जो पता चला है वो हमारा कन्फ्यूज़न दूर नहीं करता, बल्कि उसे बढ़ाता है। गोली तो बराबर चली यहाँ पर, लेकिन चलाने वाला सिंगला नहीं था। गोली चलने की आवाज़ सुनी गई थी। डॉक्टर की गन में तो साइलेंसर फिट था, उससे चली गोली की आवाज़ करने का क्या मतलब? दूसरे गोली चलाने वाले जीन्स और जैकेट पहने था और सर पर गोल्फ कैप लगाए हुए था। डॉक्टर सिंगला ने ना तो जीन्स पहनी थी और ना ही वो जैकेट पहनता था और ना ही गोल्फ कैप। वो तो अपने पेशे के मुताबिक या तो सूट पहनता था या कमीज़ पतलून, बड़ी हद हुई तो टी शर्ट पहन ली। गोली चलाने वाला देखा गया? फरार होता देखा गया, तभी तो उसकी पोशाक की बाबत पता चला। किसी ने उसे पकड़ने की कोशिश नहीं की, वो हथियार बंद था इसलिए नहीं की। उसकी चलाई गोली सदा को लगी? कहते तो हैं लगी। कहते हैं हाँ। जब गोली स्वीट में चली तो किसको लगी होगी? तस्दीक तो करनी चाहिए थी ना तुम्हें। इतनी जानकारी भी मैं बहुत मुश्किल से निकाल कर ला पाया हूँ। इतना सवाल वहाँ पे लोग कर रहे हैं कि मेरी इंक्वायरी शुरू हो जाती। अब अब इसका क्या मतलब हुआ? ये कि डॉक्टर तो खिसक गया, उसकी जगह कोई और पहुँच गया? पता नहीं ऐसे कैसे हो सकता है। एक ही वक्त एक ही तरीके से एक ही शिकार के खिलाफ कत्ल की योजना बनाई और दो अलग अलग लोग, ये तो बहुत बड़ा संयोग है। एक तरीका हो सकता है। कौन सा? डॉक्टर हमारी कल्पना से ज़्यादा चालू निकला। उसने सदा का कत्ल खुद करने की जगह आगे किसी को उसकी सुपारी दे दी। हम्म, डॉक्टर जैसे आदमी ने खड़े पैर सुपारी किलर अंगेज़ कर लिया? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। मुझे लगता है गोली सदा को नहीं लगी है, या अगर लगी है तो वो सिर्फ घायल हुआ है और ये बात छुपाई नहीं जा सकती है। सदा खुद इसका इसरार करे तब भी नहीं। अगर ऐसा है तो वो कहाँ है? और डॉक्टर? डॉक्टर अब कहीं भी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सदा तो खुद कहती है कि फ्लैट में छुपा बैठा था। वहाँ वापस जाना, उसका ब्लफ कॉल करना होगा, जो कि हमारे लिए प्रॉब्लम बन जाएगा। तो गोड़े ही चलो, मैं बाकी की रात उसका, उसकी किसी खोज खबर का वहीं इंतज़ार करूँगी। उसके बाद कल सुबह फिर फ्लैट पर पता करूँगी। कोई नतीजा ना निकला तो सूरत अहवाल की खोज खबर उसके वकील यानी कि तुमको करूँगी। वो सुबह के पौने चार बजे गोरई पहुँचे। पुणेकर उन्हें कॉटेज की पहली मंजिल के बेडरूम में घोड़े बेचकर सोता हुआ मिला। उसको वहाँ देखकर इन दोनों के छक्के छूट गए।
सदानंद पुणे का साढ़े बारह बजे सोकर उठा। नित्यक्रम से निवृत्त होकर वो नीचे पहुंचा तो टेरेस पर उसकी ने अपनी बीवी से मुलाकात हुई। शुक्र है तुम उठ तो गए, मुझे तो लगा शाम से पहले उठने वाले नहीं हो। कल कहाँ गायब हो गए थे? वो कल ज़्यादा जास्ती हो गई थी, इसलिए मैं तारदेव लौटना भूल गया था। अच्छा, इतनी ज़्यादा हो गई कि मेहमानों को बुलाकर तुम तारदेव नहीं आए और यहाँ आ गए? हाँ हाँ मैं भूल गया था ना, बताया ना ज़्यादा हो गया। और आपका वो जो डॉक्टर जो मेहमान नवाजी के वास्ते था वो कहाँ था? वो तो आया नहीं, वो भी नहीं पहुँचा? हाँ, वो तो कहीं भी नहीं आया। ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो ऐसा गैर जिम्मेदार भीड़ू नहीं है। अच्छा, आप उसे छोड़िए और अपनी कहिए। तू रात को अकेली भटकती रही मेरी तलाश में? नहीं, कोठारी मेरे साथ था। ओ, कोठारी था। हम दोनों कहाँ कहाँ नहीं भटके, हमने कोई जगह नहीं छोड़ी आपको तलाश करने की। अच्छा, कहाँ कहाँ गए? माटुंगा, होटल महामाया, तो भी वहाँ गई? हाँ, वो मजबूरी में गई। हम्म, तुझे मालूम था कि मैं वहाँ जाता था? ये मालूम था कि आप वहाँ जाते हैं, लेकिन ये नहीं मालूम था, अभी भी नहीं मालूम कि क्या करने जाते हैं। वहाँ से नई कहानी पता चली जिसने मेरे साथ रहे सहे प्राण भी सुखा दिए। क्या पता चला कि वहाँ गोली चली थी। और अब आप मुझे सच सच बताइए कि गोली चलने का क्या किस्सा है। अजीब सा किस्सा है, यकीन में ना आने वाली बात है। मेरे को गारंटी थी कि मेरे महामाया के स्वीट की और मेरे वहाँ जाने के शेड्यूल की किसी को कोई खबर नहीं थी। फिर भी कल रात गन लिए एक हलकट वहाँ पहुँच गया। उसने मुझ पर गोली चलाई, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि मुझे नहीं लगी। लेकिन होटल वाले तो कहते थे कि वहाँ खून हो गया। कब कहते थे? किसको कहते थे? आपके ट्रबल शूटर ने ही वहाँ जाकर ये जानकारी निकलवाई थी। कोठारी कमाल करता है पट्टा, पत्थर से पानी निकाल लेता है। असल बात यह है कि गोली मुझे नहीं लगी थी, लेकिन मेरा ये जाहिर करना ज़रूरी था कि मुझे लगी, मैं मर गया, क्योंकि मेरे को टपकाने आया वो हलकट मेरे पर और गोलियां चलाता और फिर जाहिर है कोई तो लगती ही। काफ़ी टाइम मैंने मर गया होने का ड्रामा किया ताकि वो गन वाला अगर तब भी मेरे सर पर खड़ा था तो उसको तसल्ली हो जाती कि मैं गोली खाकर चला गया। उसी वजह से होटल का सिक्योरिटी ऑफिसर भी ये समझ बैठा कि मैं ढेर हो गया, जबकि आपको कुछ नहीं हुआ था। तेरे को दिखाई नहीं दे रहा मुझे कुछ हुआ है? गोली चलाने वाले का क्या हुआ? हम्म, भागने में कामयाब हो गया। पता नहीं कौन था, लेकिन जब पता चलेगा अपने हाथों से उसका कलेजा नोच कर खा जाऊंगा। वो शख्स जो कोई भी था, क्यों आपको मारना चाहता था? अभी तो तब पता चलेगा ना जब काबू में आएगा। शायद मारना चाहता था या लूटना चाहता था। मतलब मनी बेल्ट। शायद वो कोई ऐसा शख्स हो जिसे मनी बेल्ट की बाबत मालूम हो। शायद वो आपको वो जख्मी करके मनी बेल्ट लेना चाहता हो। हम्म नहीं, मनी बेल्ट के लिए वो नहीं आया था। ऐसी उसने कोई कोशिश नहीं की थी। गोली लग गई होने का बहाना करके मैं फर्श पर पड़ा रहा, पर वो मेरे करीब नहीं आया। दूर से उस जगह मेरी हाज़िरी कभी कभार ही होती थी। अगर वो मनी बेल्ट की फ्राक में होता तो काम उसने महामाया में किया होता। वो तो वो कहीं भी कर सकता था। अच्छा आप इस बात को छोड़ दें। अरे, इसकी किसी को खबर नहीं, तेरे को इसलिए खबर है क्योंकि तू मेरे साथ होती है। डॉक्टर को खबर है, आपका पहला कंप्लीट मेडिकल चेकअप उसने मेरे सामने किया था, तब उसको मनी बेल्ट की खबर नहीं थी। डॉक्टर कोई मवाली नहीं था। यही बात वकील पर भी लागू होती है। तो कोठारी को भी खबर है? हाँ फिर भी आप कहते हैं किसी को खबर नहीं। बस तुझे मिलाकर तीन लोगों को, जो कि सब मेरे करीबी और भरोसे के हैं। कई बार वही पत्ते हवा देने लगते हैं जिस पर तकिया हो। मनी बेल्ट के लिए तू मेरा खून कर सकती है? तौबा, अब बस भी कीजिए। नहीं, मैं आपका ऐसे क्यों कर सकूँगी? नमिता घबरा गई। अच्छा तो तू हंड्रेड परसेंट वाइफ है? हंड्रेड परसेंट वाइफ बोला वो उसे? हाँ बोल। अच्छा डॉक्टर के बारे में आप क्या कहते हैं? मैं खुद हैरान हूँ। प्रोग्राम के मुताबिक मेरी जगह उसने लेना था। इतना गैर जिम्मेदार तो नहीं। शायद कोई इमरजेंसी कॉल आ गया हो। इलाके के डॉक्टर जो फैमिली फिजिशियन कहलाते हैं, इमरजेंसी केसेस में सारी रात रात बिज़ी नहीं रहते। उन्हें केस गंभीर लगता है तो वो मरीज़ को नर्सिंग होम ले जाए जाने को बोलते हैं। ये भी तू ठीक बोली। ऑफिस के लिए निकलूँगा तो मालूम करूँगा। सुबह कहाँ से मालूम करेंगे आप? सुबह नौ बजे बोरीवली उसके फ्लैट पर और पौने दस बजे दादर उसके क्लिनिक पर मैं फ़ोन कर चुकी हूँ। फ्लैट के फ़ोन से कोई जवाब नहीं मिला और क्लिनिक पर उसकी नर्स कहती है, डॉक्टर पहुँचे ही नहीं। वो खुद डॉक्टर के क्लिनिक से गैर हाजिरी से परेशान है। बकौल उसके ऐसा आज तक कभी नहीं हुआ। उसे भी खबर नहीं कि डॉक्टर क्लिनिक पर क्यों नहीं पहुँचा। तभी एक नौकर वहाँ आया, वकील साहब आए हैं। नहीं, उन्हें यहीं बुला कर लाओ। दो मिनट बाद एडवोकेट कपिल कोठारी ने टेरेस पर कदम रखा। उसने पति पत्नी को अभिवादन किया। बैठो। Thank you. अभी भी आप अपने कॉटेज पर हैं? हाँ। आ, मेरा मैं नॉवल लिख रहा हूँ ना इसलिए। अच्छा। तीन चौथाई लिख चुका हूँ, इसलिए अब तो ज़ोरों से चल रहा है। क्या शौक पकड़ा है वकील साहब? छपेगा? क्यों नहीं छपेगा? ज़रूर छपेगा। लेकिन अभी तो मैं आपका ध्यान एक ख़ास खबर पर दिलाने के लिए आया हूँ। देखिए मिड डे में क्या छपा।
अखबार जहाँ से मुड़ा हुआ था वहाँ सुर्खी थी, डॉक्टर की सड़क दुर्घटना में मौत, कार पुल पर से माहिम क्रीक में जाकर गिरी। खबर के मुताबिक पिछली रात आधी रात के बाद किसी वक्त दादर के डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला की जैन कार माहिम क्रीक के पुल पर उसके कंट्रोल से बाहर हो गई थी और पुल की रेलिंग को तोड़ती हुई समुद्र में जा गिरी थी। कार के पानी से जाकर टकराने की वजह से कार का ड्राइविंग सीट की ओर का दरवाज़ा खुल गया था, जिसकी वजह से ड्राइवर कार से बाहर जा गिरा था। पुलिस को कार के रजिस्ट्रेशन नंबर से मालूम हुआ कि वो डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला के नाम रजिस्टर्ड थी, जो कि बोरीवली ईस्ट में मारुति अपार्टमेंट्स के एक फ्लैट में रहता था और दादर वेस्ट में अपना क्लिनिक चलाता था। पुलिस को जो दो महत्वपूर्ण बातें जिनकी वजह से वो एक्सीडेंट के शिकार की शिनाख्त का दावा कर रही थी मालूम हुई थी, वो ये थी कि डॉक्टर सिंगला पिछली रात से गायब था, उसे तैरना नहीं आता था। साथ में ये भी मालूम हुआ कि वो हैवी ड्रिंकर था। इन्हीं बातों की बिना पर पुलिस इस नतीजे पर पहुंची कि एक्सीडेंट के वक्त डॉक्टर सिंगला कार खुद चला रहा था और नशे में होने की वजह से कार उसके कंट्रोल से बाहर हो गई और पुल की रेलिंग को तोड़ती हुई माहिम क्रीक में जा गिरी। डॉक्टर या तो कार के गिरने से ही मर गया या डूब कर, और लाश समुद्र में बह गई थी। पुलिस द्वारा लाश की तलाश जारी थी। पुणेकर ने अखबार सामने मेज़ पर डाला। तो ये वजह थी डॉक्टर के कल बतौर मेहमान मेरी जगह ना लेने की। अखबार में ये वाक़या आधी रात के बाद का बताया है, कोठारी बोला, जबकि मैरीन ड्राइव अरेबियन नाइट्स तो उसे आठ बजे पहुंचना था। भाई एक्सीडेंट के वक्त की बाबत तो पुलिस का अंदाज़ा ही है, हो सकता है बहुत पहले हुआ हो और पुलिस ने ये अंदाज़ा गलत लगाया हो। लेकिन पुणेकर साहब, वैसे ये भी तो पुलिस का अंदाज़ा ही है कि एक्सीडेंट उसने किया, क्या पता उसकी कार कोई और चला रहा हो और एक्सीडेंट उसने, माने कि कार चलाने वाले ने क्या हो। तो फिर डॉक्टर कहाँ है? यही तो भेद की बात है, यही तो गुंडी है। तो बता, खोलो। आ, मैं मैं पुलिस वालों से मिलूँगा और एक्सीडेंट की मुकम्मल डिटेल्स मालूम करूँगा। तभी पहले वाला नौकर टेरेस पर पहुँचा और उसने बताया पुणेकर को कि उनका कोई दुबई से फ़ोन है। साहब, कोई साहब शिकायत करना है कि आप मोबाइल का जवाब नहीं दे रहे। पुणेकर चाबी लगे खिलौने की तरह उठा और भीतर को लपका। पीछे कोठारी और नमिता अकेले रह गए। ये नई कहानी होगी, महामाया में ना मरा ना मारा, जाके फैटल एक्सीडेंट कर दिया। जो हुआ, कोठारी गंभीरता से बोला, उस पर साफ तेरे हस्बैंड की छाप है। ये ये यकीनन उसके डिमोलिशन स्क्वाड का काम है जिसने उसके हुक्म पर वो एक्सीडेंट स्टेज किया, यानी कि डॉक्टर का यूँ कत्ल किया कि वो एक्सीडेंट लगता। हे भगवान!
पिछली रात इतना कुछ हुआ जिसमें खास रोल पुणेकर का था। महामाया में गोली चली या नहीं चली, वहाँ सिंगला खुद पहुँचा या उसने कोई सुपारी किलर भेजा, लेकिन जो हुआ या नहीं हुआ सब पुणेकर के कंट्रोल में था। लेकिन उसने क्या किया? रात यहाँ आया, घोड़ा बेच कर सो गया और सुबह यूँ उठा जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये शख्स हमारे साथ चूहे बिल्ली का खेल खेल रहा है, यानी कि ये सब जानता है। तुझे शक है? अब तो बिल्कुल नहीं। अब अब क्या होगा? मेरे को हंड्रेड परसेंट वाइफ बोला। कल रात से पहले ऐसा मैंने कभी नहीं बोला था। कल रात भी खास उसको सुनाने के लिए, उसको एक निष्ठावान पत्नी की आशंका चिंता परोसने के लिए तारदेव के फ्लैट में बोला था। आज उसने क्यों कर दोहराया? क्योंकि सुना। कैसे सुना? फ्लैट में छुपा बैठा था इसलिए सुना। ओह, यानी कि अब शक की कोई गुंजाइश नहीं कि कल रात वो फ्लैट में था। हाँ, मुझे इस बात की भनक ना लगती तो वहाँ पता नहीं हम क्या कुछ बक देते। फिर कोई बड़ी बात नहीं कि भड़क कर वो हमें वहीं शूट कर देता। डेमोलिशन स्क्वाड आकर लाशों को ठिकाने लगा देता। इजी। नमिता के शरीर ने ज़ोर से झुरझुरी ली। वो सब जानता है। कोई बड़ी बात नहीं। अगर सिंगला का काम इसने करवाया तो कोई बड़ी बात नहीं कि सिंगला ही सब कुछ सब कुछ नहीं तो बहुत कुछ बक गया हो। फिर भी ये खामोश क्यों है? बोला ना, चूहे बिल्ली का खेल खेल रहा है। बिल्ली काबू में आए, चूहे को छोड़ देती है। अपने आप को आज़ाद हो गया समझकर जब वो भागने लगता है तो फिर थाम लेती है, फिर छोड़ देती है, फिर थाम लेती है। यही खेल पुणेकर खेल रहा है। मेरे साथ? तू करीब है इसलिए तेरे साथ, वरना असल में ये हम दोनों के साथ। और ये कब तक चलेगा? इसकी मर्जी पर मुनहसर है। नमिता खामोश रही। इतनी तैयारी की, इतना रिहर्सल कराया तुझे कि क्या सवाल होने पर तूने क्या जवाब देना है, क्या इल्ज़ाम लगने पर तूने क्या सफाई देनी है, सब बेकार। बहुत संभावनाएं सोची, विकल्पों पर विचार किया, लेकिन वो ये खेल खेलेगा इसका तो मुझे ख्याल तक नहीं आया। अब हमारी जान पर बन गई है। अगर जान बचानी है तो खुद ये काम करना पड़ेगा, हौसला करना पड़ेगा। If you want something well done, do it yourself. हमने अपना काम खुद करने से करनी कतराई, इसलिए ये उम्दा नहीं हुआ। खुद करना है और जल्दी करना है। उसके लिए कोई नई चाल चल पाने से पहले हमें अपनी फाइनल चाल चलनी होगी। क्या करेंगे हम? कल इतवार है। हर इतवार को सुबह ये मुंह अंधेरे अपनी मोटर बोट पर फिशिंग के लिए निकलता है। ये इसका रेगुलर रूटीन है, जिसकी मिसेस रोटोलो भी गवाह है। मिसेस रोटोलो की हर वक्त इस कॉटेज पर, इस टेरेस पर तो सहज ही निगाह रहती है। हमें इसी बात को कैश करना है।
और इस बात को कैश करना है कि बावजूद अपनी अनिद्रा की बीमारी के वो भोर होने से पहले जाग जाती हैं। पाँच बजे, बेशक कोई घड़ी मिला ले। बढ़िया। तो हम इन बातों को कैसे कैश करेंगे? बताता हूँ। बहरहाल, आज रात टेरेस पर किसी बहाने जश्न का माहौल बनाना है। ऐसा माहौल बनाना है जिससे ये फिर इतनी पिए कि रात को मुर्दों से शर्त लगा के सोए। ऐसा नहीं हो सकता। ऐसे पीने के बाद वो अर्ली मॉर्निंग सो के नहीं उठ सकता। इसलिए शनिवार रात को वो अपनी ड्रिंकिंग को खास कंट्रोल में रखता है। आज नहीं रखेगा, न रखने की वजह होगी। स्ट्रॉम वार्निंग, तूफ़ान की चेतावनी। इस इलाके में और भी फिशिंग के शौकीन बसे हुए हैं और उसमें से एक है संभाजी भोसले, मेरे क्लाइंट रह चुका है वो, और मेरे एहसान के तले इस कदर दबा हुआ है कि जो मैं कहूँ करने को तैयार होगा। भोसले पुणेकर का भी वाकिफ़कार है और दो तीन बार यहाँ पार्टीज़ में आ चुका है। आज रात जब हम यहाँ टेरेस पर बैठे ड्रिंक शेयर कर रहे होंगे तो वो यहाँ आएगा, पुणेकर को बताएगा कि इस एरिया में सरकारी घोषणा हुई है कि तूफ़ान आएगा, इसलिए फ़िशिंग के शौकीनों को राय दी जाएगी कि वो दो दिन के लिए फ़िशिंग के लिए समुद्र में ना निकले। उसके बाद भी क्या वो कंट्रोल में ड्रिंक कर पाएगा? नहीं, नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा होगा। फ़िशिंग के शौक़ के लिए वो कुर्बानी का दर्जा रखता है। जब फ़िशिंग के लिए नहीं निकल रहा तो कंट्रोल कैसा करेगा? यस, लेकिन उस स्ट्रॉन्ग वार्निंग को उसने कंफर्म करने की कोशिश की तो संभाजी भोसले से उस बाबत सुन के वो ऐसी कोई कोशिश नहीं करेगा। और आगे आगे वो छक्का पिएगा। लेकिन ज़्यादा पीने की कोई वजह तो होगी। तेरा बर्थडे है? नहीं चलेगा। मेरा बर्थडे नवंबर में होता है और ये बात उसे मालूम है। अभी सोनाटा को बिलेटेड बर्थडे गिफ्ट बता के हटा है तो मेरा बर्थडे है। तुम्हारा? हाँ मेरा है, कभी मनाया नहीं, अब की बार पुणेकर के साथ पहली दफ़ा मनाऊंगा। अच्छा, आगे? और सारी बातें बाद में, ये सारा सेट करना मेरा जिम्मा है। अभी वो फ़ोन सुनने गया है, कभी भी लौट सकता है। ओह हाँ, लेकिन एक बात जान लो, जो कुछ होगा उसकी तुम दर्शक बनी नहीं रहोगी। इस बार हम दोनों बराबर की शिरकत करेंगे। सिंगला की तरह मुझे ये नहीं कह सकोगी कि पंगा पड़ा तो तुम मुकर जाओगी, समझी? क्योंकि मेरी स्कीम के तहत पहला मेजर कदम तुम्हें उठाना है। कौन सा कदम? बोलूँगा, लेकिन ताकीद रहे, पहले कदम के बिना दूसरा कदम नहीं उठने का। इसलिए स्कीम में तुम्हारा रोल मेरे से भी ज़्यादा अहम है। क्या करना होगा मुझे? बोलूँगा, रात की पार्टी से पहले बोलूँगा, ना दाव लगा तो हाथ के हाथ बोलूँगा। फिर भी चुप करो, लगता है वो आ रहा है। नमिता खामोश हो गई। तभी पुणेकर ने ड्राइंग रूम से निकलकर वापस टेरेस पर कदम रखा। लंच के बाद पुणेकर ड्राइवर के साथ ग्रैंड रोड जाने को तैयार हुआ।
नमिता ने उसे बताया कि आज शाम को आठ बजे पार्टी रखी गई है। पुणेकर ने विश्वास दिलाया कि वो टाइम से पार्टी में आ जाएगा और वकील को हैप्पी बर्थडे बोलेगा। नमिता ने सहमति में सर हिलाया। मैंने वकील को बोल दिया है, तेरे को भी ताकीद करता हूँ, पार्टी दस साढ़े दस से ज़्यादा ना चले, कल मेरा फिशिंग डे है, मैंने जल्दी उठना है। मालूम है, वैसे मुझे हैरानी है उसे अपना बर्थडे मनाना सूझा, दस साल से मेरे साथ है, आज तक तो कभी मनाया नहीं। हो सकता है मन में आ गया हो कि वो बर्थडे मनाए। ठीक है, हाँ ऐसा हो भी जाता है। पुणेकर के निकलते ही नमिता ने फ़ौरन कोठारी को कॉल किया। आज नौकरों की जल्दी छुट्टी कर देना, रोज़ सात बजे जाते हैं तो आज छः बजे भेज देना ताकि किसी को शक ना हो, और सारा खाना होटल से आएगा। मैं छः बजे आ जाऊँगा, मैं नहीं चाहता कि मेरे सामने नौकर हों। निर्धारित समय पर ड्राइंग रूम के एक सोफे पर दोनों अलग अलग बैठे थे। कोठारी ने तफसील से अपनी स्कीम उसे कहना सुनाई। नमिता ज्यों ज्यों सुनती गई उसके दिल की धड़कन तेज़ होती गई। अब तेरी समझ में आया कि पहला कदम क्या है और क्या उसकी अहमियत है? हाँ, कर लेगी ना हैंडल? आ, पता नहीं, मामूली काम है, टाला नहीं जा सकता, टाला तो दोनों बर्बाद हो जाएंगे। हाँ लेकिन बोला ना मामूली काम है। पार्टी के आखिर में हमेशा की तरह आज भी उसकी हालत मुर्दों से बदतर हो जाएगी। उसे पता भी नहीं लगेगा कि तू उसके साथ क्या कर रही है। बशर्ते कि उसे तूफ़ान की चेतावनी पर एतबार आ जाए। आएगा तो उसकी फ़िक्र ना कर। तुम नहीं हो सकते साथ में, क्योंकि रात की उस घड़ी मेरी वहाँ मौजूदगी गलत होगी। हमारी हरकत के दौरान ऐन मौके पर कोई एकाएक आ गया तो हम दोनों इकट्ठे पकड़े जाएंगे, और अकेले मुझे किसी ने देख लिया तो कोई भी नहीं देखेगा, तुम्हारे पास कोई नहीं होगा। और नशे में उस पर शैतान सवार हो गया, वो तुम पर हमला कर बैठा था, तो क्या ज़रूरी नहीं वो मुझे मार डालेगा? नहीं, जो तुमने किया वो तुम ना करती तो वो तुम्हें मार डालता। तुमने जो किया सेल्फ डिफेंस में किया, आत्मरक्षा के लिए किया। लेकिन रात की उस घड़ी किस लिए, जबकि तुम उसे ऊपर बेडरूम में पहुंचा कर गए? वो काम सुबह भी तो हो सकता है, जबकि तुम दूसरे फेरे में वापस लौटोगे। नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसका बेहोश होना ही नहीं, बेहोश रहना भी ज़रूरी है। और दूसरी बात की तस्दीक तभी हो सकेगी जबकि वो काम तू करेगी। तुझे याद नहीं कैसे एक बार वो फुल टुन था, मैं उसे उठाकर ऊपर बेडरूम में लेकर गया था और वो एकाएक वहाँ उठ के बैठ गया था। मैंने ये काम सुबह किया और वो रास्ते में होश में आ गया तो सोच क्या होगा। बस ये वजह है ये काम तुम्हारे ना करने की। अगर कोई और वजह तुझे खुद सूझती है तो समझ ले, यही है।
लेकिन मतलब क्या हुआ इसका? तुम किसी वजह से ये काम मेरे से कराना चाहते हो, वरना खुद भी तो कर सकते हो। कत्ल करना मुश्किल काम नहीं होता बेवकूफ़। कत्ल करके बच निकलना मुश्किल काम होता है। कत्ल का क्या है? जो गन तूने डॉक्टर को मुहैया कराई, उसे तू खुद खा, थामती और अपने पति को गोली मार देती। तूने तो ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि फिर तुझे फांसी के फंदे से कोई ना बचा पाता। तू इतना बड़ा दाव खेल सकती है, जान की बजे बाजी लगा सकती है। नहीं तो जैसा समझाया है वैसा करने के लिए हाँ बोल। लेकिन अगर मैं ना बोलूँ तो? तो तो क्या होगा? सारी रात? नहीं तो ठीक है फिर, बात ही ख़त्म। लेकिन सारी रात मुझे उसके सिरहाने अकेले बैठना होगा। तुम्हारा इतना लेट लौटना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमने पड़ोसन की ताक झाँक की आदत को कैश करना है, क्योंकि मिसेस रोटोलो ने हमें एलिबाई देनी है। कोई बात याद नहीं रहती तुम्हें? अच्छा सॉरी। और अभी इससे भी अहम बात है। मोटर बोट वाली? शुक्र है, वो तो याद है। मोटर बोट की टाइमिंग वाली, समझी? हाँ और अपना काम भी समझ गई। शाबाश। नौ बजने को थे, जबकि संभाजी भोसले का कॉटेज पर आगमन हुआ और उसे टेरेस पर चलती मिनी पार्टी ज्वाइन करने को बोला गया। नमिता की अपेक्षा के विपरीत पुणेकर आठ से भी पहले वापस लौट आया था। उससे पहले वहाँ केक और ब्लू लेबल की दो लीटर की बोतल पहुँच चुकी थी। अलबत्ता स्नैक्स उसकी मौजूदगी में पहुँचे थे। कोठारी ने केक काटा था। उसको हैप्पी बर्थडे की बधाइयाँ दी गई थी और फिर टेरेस पर चीयर्स फोड़ा गया। किस बात की पार्टी है? कोठारी का बर्थडे है, पुणेकर ने बताया। ओ, बधाई वकील साहब। Thank you. आप कैसे आए? पुणेकर ने भोसले से पूछा। अभी मेरे को कुछ याद करने दो, भोसले जवाब में बोला। आ, क्या? आ, लेकिन वकील साहब, मैं छः या सात साल पहले फोर्ट में तुम्हारे ऑफिस में था। तुम्हारे कहने पर बारिश बंद होने का इंतज़ार में मैं वहाँ रुका था और वहाँ तुमने मुझे बताया था कि तुम्हारा बर्थडे था उस दिन। हाँ, मुझे याद आया, एक बड़ा बुके लेकर वहाँ कोई आया था और जिस पे हैप्पी बर्थडे डियर कपिल लिखा था। कोठारी सन्नाटे पे आ गया। आ, तब मैंने तुम्हें बर्थडे की बधाई दी थी। क्या तुम साल में दो बार बर्थडे मनाते हो? अरे नहीं भोसले साहब, ऐसा कहीं होता है? मैंने तब आपको एक बात बोली थी जो आप भूल गए। क्या? बुके भेजने वाले को कोई मुगालता लगा था या उसकी याददाश्त दगा दे गई थी? वो समझ बैठी थी कि मेरा बर्थडे जुलाई में आता है, इसलिए वो गलती से बुके आया था। मेरा बर्थडे अभी ही आता है।
और अब मुझे यकीन है आप भूल गए होंगे कि वो बुके मुझे एक लड़की ने भेजा था। लड़की? हाँ, मेरी गर्लफ्रेंड। आ, मुझे कुछ याद नहीं। क्या बड़ी बात है। आ, एक जवान लड़की मेरे बर्थडे को किसी और किसी और का बर्थडे मेरा बर्थडे समझ बैठी। हाँ, आप तो खैर उम्रदराज शख्स हैं, साठ के तो होंगे ही नहीं, पैंसठ। चलिए भगवान आपको लंबी उम्र दे। याददाश्त दगा देती है तो ज़िंदगी दगा ना दे। अच्छा, मेरे को ही शायद गलत लगा। हैप्पी बर्थडे वकील साहब। Thank you. Drinks लीजिए। नहीं नहीं, मैं तो खैर बिना बुलाया मेहमान हूँ। असल में मैं एक ख़ास खबर की वजह से यहाँ आया था, लेकिन लगता है आपको वो खबर मिल चुकी है पुणेकर साहब, तभी आप जश्न मना रहे हैं। कौन सी खबर? पुणेकर सक पकाया। तूफ़ान की वार्निंग की खबर? तूफ़ान? कैसा तूफ़ान? समुद्री तूफ़ान। मनोरी और मरवे के इलाके में सरकारी अनाउंसमेंट हो रही है कि कल सुबह समुद्र में तूफ़ान उठने का अंदेशा है। मुझे उसकी खबर लगी तो आपको बताने चला आया। फिशिंग के लिए संडे आपका प्री शेड्यूल्ड होता है ना, लेकिन कल तो निकलना ठीक नहीं होगा। अच्छा, मुझे नहीं मालूम। जी हाँ, दो दिन की तो सख्त वार्निंग जारी की गई है, एक्सीडेंट हो सकते हैं ऐसा भी बताया गया है। खबर पक्की है? हाँ साहब, तभी तो मैं आपको ये बताने के लिए आया हूँ, वरना तो मैं भी खुद कलप रहा हूँ इस खबर को सुनकर, लेकिन वार्निंग को तो नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। क्या पता? नमिता ने अपने स्वर को ज़्यादा से ज़्यादा व्याकुल बनाया। तूफ़ान सुनामी जैसा हो? आजकल क्या बड़ी बात है, कोठारी दार्शनिकतापूर्ण स्वर में बोला। अभी हाल ही में तो सुनामी का क्या है, चेन्नई, अंडमान वगैरह में टूट कर हटा है। मैं तो नहीं जाने दूंगी आपको। ऐसा? हाँ बिल्कुल। तो ठीक है, ड्रिंक बनाओ मेरे लिए। जब सुबह निकलना ही नहीं तो ड्रिंक का मज़ा ख़राब करने से क्या फ़ायदा। कोठारी ने मन ही मन चैन की सांस ली। आप भी यहीं बैठो भोसले साहब, जब सुबह नहीं जाना तो फिर क्यों ना आप भी ड्रिंक का मज़ा लो। नहीं, मुझे कहीं और जाना है, इसलिए मुझे चलना होगा। Thank you. Kothari Bhosle के साथ कॉटेज से बाहर फ्रंट यार्ड में पहुंचा, जहां एकाएक उसने उसे वहां से पकड़कर झिंझोड़ा और गुस्से से बोला, बर्थडे की कथा करना ज़रूरी था क्या? तुमने मुझे कहाँ बताया था कि यहाँ तुम्हारे बर्थडे की पार्टी चल रही है? मुझे याद आया तो मैंने बोल दिया। ये सब बोलने की क्या ज़रूरत थी? जो कहा था सिर्फ वही करना था। ये स्टॉर्म वार्निंग वाली बात परोसनी थी पुणेकर के आगे, फालतू का ये इधर उधर के हाँकने की कोई ज़रूरत नहीं थी। अच्छा ना, चलो तुमने सारी बात संवार तो ली ना, उसे संभाल तो लिया, लेकिन अगर उसे कोई शक हो जाता तो तो क्या होता? हुआ तो नहीं, लेकिन एक बात ज़रूर बोलूँगा कोठारी साहब, आपने मुझसे झूठ तो बुलवा दिया, लेकिन अगर किसी को इस बात की भनक लगी कि ये वार्निंग झूठी थी और आपने की, तो आपका बुढ़ापा बहुत बुरा हो जाएगा। ठीक है, मैं खुद देख लूँगा, अब तुम यहाँ से चलते बनो।
हाँ भोसले साहब, जाते साथ जाते एक बात ध्यान से सुन लो। अगर आज की बाबत अपना मुंह किसी के आगे फाड़ा तो बहुत बुरा अंजाम होगा। आपके केस को छः साल हो गए हैं, लेकिन आज भी बहुत ऊपर तक एक गुमनाम टिप पहुंच सकती है कि आपने मजिस्ट्रेट को रिश्वत देकर फैसला अपने हक में करवाया था। मैं आपके और मजिस्ट्रेट के बीच की कड़ी था, इसलिए मेरे पास सबूत है उस रिश्वत की अदायगी का, समझे? तुम बात को बढ़ाओ नहीं, मैं किसी के आगे कुछ नहीं कह रहा। रात के पौने बारह बजने को थे। नमिता नर्वस भाव से सिगरेट के कश लगाती टेरेस की रेलिंग का सहारा लिए खड़ी थी और अपलक टेरेस और ड्राइंग रूम के बीच के विशाल स्लाइडिंग ग्लास डोर को देख रही थी। सदानंद पुणेकर को कंधे पर लादे जिसके भीतर कपिल कोठारी दाखिल हुआ था। पुणेकर की दोनों बाहें और गर्दन कोठारी की पीठ पर लटकी हुई थी और उसकी सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त हौले हौले झूल रही थी। शराब की दो लीटर की बोतल बॉटल तीन चौथाई से ज़्यादा खाली हो चुकी थी। सदा ने आखिरी पैक डिनर के साथ, जो कि उस रात टेरेस पर ही हुआ था, लिया था और वो डिनर मुकम्मल कर पाने से पहले ही अपने उस हाल में पहुंच गया था जिसमें कि वो हमेशा होता था, क्योंकि सुबह उसने फिशिंग पर जाने के लिए नहीं उठना था। स्टॉर्म वार्निंग ने उसे पूरी तरह से हतोत्साहित कर दिया था और शराब ने अति उत्साहित कर दिया था। कोठारी आधी से ज़्यादा सीढ़ियाँ चढ़ चुका तो नमिता ने सिगरेट का आखिरी कश लगाकर उसे तिलांजलि दी और रेलिंग का सहारा छोड़कर वापस लौटी। उसकी सीढ़ियों के दाने पर पहुंचने तक कोठारी अपने बोझ के साथ तमाम सीढ़ियां तय कर चुका था। फिर उसने गलियारे में कदम रखा और आगे मास्टर बेडरूम की ओर बढ़ा। नीचे ठिठकी खड़ी नमिता ऊपर से आती कदमों की आवाज़ सुनती रही, फिर दरवाजे की नॉब घुमाए जाने की और दरवाज़ा खुलने की आवाज़, पुणेकर के अचेत शरीर को धप की आवाज़ के साथ बेड पर डाले जाने की आवाज़, बारी बारी दोनों जूतों के लकड़ी के फर्श पर गिरने की आवाज़। वो घूमी और तनिक डगमगाते डग भरती ड्राइंग रूम पार करके, ग्लास डोर पार करके टेरेस की रेलिंग पर वापस पहुंची। अपने तेज़ी से धड़कते दिल पर काबू पाने की कोशिश करती वो कॉटेज की तरफ पीट करके खड़ी हो गई और अंधेरे में समुद्र की लहरों का नज़ारा करने लगी। उसका दिल उसके काबू में आने की जगह और धाड़ धाड़ उसकी पसलियों से टकरा रहा था और मन ही मन बार बार वो उस खुदा का नाम ले रही थी जो कि उस रोज़ जैसी शिद्दत से उसे शायद ही कभी याद आया था। चंद लम्हे यूं ही गुजरे, फिर उसे अपने पीछे कदमों की आहट सुनाई दी। बड़े यत्न से वो वापस घूमे और करीब आन खड़े हुए कोठारी से रूबरू हुई। उसने देखा कि कोठारी के होठ बिछे हुए थे, जबड़े कसे हुए थे और आंखों में एक अजीब सी वहशी चमक थी। कोठारी ने अपने पसीने से नम हुई हथेलियाँ अपनी पतलून की साइडों पर रगड़ी और बोला, बेड पर घोड़े बेचकर सोया पड़ा है, अब आगे वो मेजर कदम है जो तूने उठाना है, मैं चलता हूँ। मेजर कदम? ख्याल से ही उसकी कपकपी छूट गई। अभी अभी रुक जाओ, अभी मत जाओ। नहीं, रुकने का कोई मतलब नहीं। थोड़ी सी देर। नहीं।
और अपने आप पर काबू करो। मैंने तुझे कुछ और भी कहना है। क्या? सब कुछ ठीक ठीक चला तो आइंदा कुछ दिन हमने एक दूसरे के करीब नहीं फटकना, फ़ोन भी नहीं करना। फ़ोन भी नहीं? हाँ, मोबाइल नेटवर्क की हर कॉल का ऑटोमेटिक रिकॉर्ड बनता है, जो कि कभी भी चेक किया जा सकता है और जाना जा सकता है कब किसने किसको कॉल की। बाकी तू खुद समझदार है। ऐसा कब तक चलेगा? जब तक आधिकारिक तौर पर उसकी मौत को एक्सीडेंट घोषित नहीं कर दिया जाता। सावधानी उसके बाद भी बरतनी होगी। उस दौरान हो सकता है मैं कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर चला जाऊं, लेकिन बाहर मैं कहाँ हूँ इसकी खबर किसी ना किसी तरीके से तुझे पहुँचाता रहूँगा। अभी मैं चलता हूँ। ऐसा कभी हुआ तो नहीं कि वो ऊपर बेसुध पड़ा हो और मैं यूं ही चल दिया हूँ, लेकिन आज यूं ही जाना मुनासिब होगा। उसने कलाई घड़ी पर निगाह डाली। बारह बजने को है, अभी बहुत वक्त है। याद है क्या करना है? हाँ ठीक है, मैं चलता हूँ। वो चला गया। पीछे नमिता अकेली रह गई। उसने नया सिगरेट सुलगाया और रेलिंग पर से हटकर एक कुर्सी पर ढेर हुई। उसकी गुज़श्ता ज़िंदगी न्यूज़ रील की तरह उसके जहन पर चलने लगी। अपनी ग्रेजुएशन और स्टेनोग्राफी के जिस वक्फे का जिक्र उसने डॉक्टर सिंगला से नहीं किया था, वो उसकी तब तक की ज़िंदगी का सबसे ख़राब वक्फ़ा था, जिसमें कुछ बन पाने की उसकी कोशिशें अपनी चरम सीमा पर थीं, लेकिन हासिल सिफर था। वो वो दौर था जबकि हर कोई उसकी खूबसूरती की तारीफ़ ये कहकर करता था कि तू तो परी है, तुझे तो फिल्मों में होना चाहिए, और वो खुशी से फूली न समाती थी। वो फूंक उसे इतनी ज़्यादा मिली कि उसने सच में ही फिल्म स्टार बनने का फ़ैसला किया। उस कोशिश में उसने स्टूडियोज़ के चक्कर लगाना शुरू किया तो उसे पता चला कि वो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने से भी मुश्किल काम था। लेकिन मुश्किल नहीं भी था, अगरचे कि उसे एक ख़ास कंप्रोमाइज़ करना कबूल होता, जिसकी कि फिल्म इंडस्ट्री में हर किसी ने उसको सलाह दी। नतीजन चेतन चौधरी नाम के जिस प्रोड्यूसर डायरेक्टर के साथ फिल्म स्टार बनने के लिए उसने मिशन बनाया था, वो उसके साथ हम बिस्तर हुई और उसने उसे पाँच महीने तक खूब उल्लू बनाया, खूब इस्तेमाल किया। उसने आखिरी दफ़ा किया तो रोज़ नए नए लोगों के फ़ोन उसके मोबाइल पर आने लगे कि उसे चांस देना चाहते थे। ये पूछने पर कि मोबाइल नंबर कहाँ से मिला, सबने कहा कि चेतन चौधरी से मिला। तब उसे एहसास हुआ कि उस कमीने ने खुद तो उसकी दुर्गति की थी, साथ में उसको ऐसे रिप्यूट बना दी थी कि इंडस्ट्री के ख़ास दायरे में वो हाई प्राइस्ड कॉल गर्ल समझी जाने लगी थी। तब उसे ये भी एहसास हुआ कि उसे जनरल प्रैक्टिशनर बनने की जगह स्पेशलिस्ट बनने की कोशिश करनी चाहिए थी। उस दौर में एक समझदारी का काम उसे ये हुआ कि वो नाइट स्कूल में टाइप शॉर्ट हैंड सीखती रही थी। स्टेनोग्राफर की पहली नौकरी भी उसे जल्द ही मिल गई, लेकिन उसे पता चला कि कारपोरेट सर्कल में लोग फिल्म वालों से भी ज़्यादा कमबख्त थे, खाली वन नाइट स्टैंड के तमन्नाई थे। उस सम्रान सिलसिले में खुद को फेलियर पाकर उसने एंटरटेनमेंट फील्ड में किस्मत आजमाने की कोशिश की। उस कोशिश के दौरान उसे जो ऑफ़र मिली थी वो थी प्राइवेट पार्टीज़ में नेकेड कैबरी, ब्लू फिल्म में काम, दुबई।
तब तक उसको व्यवहारिक अकल काफ़ी आ चुकी थी, इसलिए उसने महसूस किया कि बार डांसर बनने में सबसे कम एक्सप्लॉयटेशन था, लिहाजा वो बार डांसर बन गई। तब उसकी किस्मत ने पहली बार उसका ये साथ दिया कि अंधेरी के जिस नाइट क्लब की वो बार डांसर बनी, उसका मालिक सदानंद पुणेकर था और वो पहली निगाह में उसका दीवाना बन गया। वो मिसेस सदानंद पुणेकर बन गई और उसकी धन दीवानगी के आखिर किसी मुकाम तक पहुंचने की सूरत निकल आई। और अब दूर खड़ी मंजिल को करीब खींचने की कोशिश। उसने गहरी सांस ली और कलाई घड़ी पर निगाह डाली। साढ़े बारह बजने को थे, अभी एक घंटा और। वो उठकर भीतर और फिर दबे पांव सीढ़ियाँ चढ़ती पहली मंजिल पर मास्टर बेडरूम के सामने पहुंची। नॉब के हौले से घुमाकर उसने दरवाजे को धक्का दिया और भीतर कदम रखा। उसने पाया कि कमरे में जो मामूली रोशनी थी वो चांद की थी, जो कि शीशे की विशाल खिड़की के रास्ते भीतर पहुंच रही थी। दबे पांव वो बेड के करीब पहुंची। उसने पाया कि कोठारी उससे यूं कंबल उड़ाकर गया था कि वो उसके चेहरे को माथे तक ढके था। कंबल से बाहर सदा के सिर्फ सिर के बाल ही दिखाई दे रहे थे। वो बेड पर चित लेटा हुआ था। उसकी भारी सांसों के साथ छाती पर से कंबल उठ गिर रहा था। इस बाबत कतई शक की कोई गुंजाइश नहीं थी कि वो दीन दुनिया से बेखबर वहाँ पड़ा था। उस घड़ी वो मन ही मन डॉक्टर सिंगला को हज़ार हज़ार कोसनों से नवाज रही थी, जिसने अपने काम में नाकाम रहने की वजह से वो मौजूदा मुसीबत उसके गले पड़ी थी। पूर्ववत दबे पांव चलती वो कमरे से बाहर निकली और नीचे ड्राइंग रूम में पहुंची। वहाँ उतरी दीवार में एक खिड़की थी जिसमें से मिसेस रोटोलो के कॉटेज के पिछवाड़े में झांका जा सकता था। वो उस खिड़की पर पहुंची तो उसने देखा कि मिसेस रोटोलो के किचन में रोशनी थी। अपने उस स्थिति से वो मिसेस रोटोलो का कॉटेज देख सकती थी, लेकिन कोठारी का कॉटेज नहीं, जबकि मिसेस रोटोलो का कॉटेज ऐसी पोजीशन में था कि वो दोनों तरफ देख सकती थी। वो जानती थी कि कोठारी उस वक्त टाइपराइटर खटखटा रहा होगा। वहाँ की एक खिड़की उसने ख़ास तौर पर यूं खुली हुई छोड़ी होगी और पर्दा हटाया होगा कि मिसेस रोटोलो से टाइप करते सुन भी सकती थी और देख भी सकती थी। सारी रात मिसेस रोटोलो के दर्शन के लिए उसने अपना टाइप का वो ड्रामा जारी रखा होगा। वो खिड़की पर से हटी और बार पर लौटी, जहाँ कि उसने अपने लिए गिलास में ढेर सारा कोनियाक ब्रांडी डाली और उसे नीठी चुसकने लगी। डेढ़ बजने में पाँच मिनट तक का वक्त उसने ब्रांडी चुसकते गुजारा। फिर उसने गिलास को तिलांजलि दी और उठकर खड़ी हुई। इस बार वो यूं सीढ़ियाँ तय करती ऊपर पहुंची जैसे कि नींद में चल रही हो। सीढ़ियों के ऊपरी दहाने से मास्टर बेडरूम तक का फासला उसने यूं तय किया जैसे भारी बोझा ढो रही हो। सावधानी से उसने भीतर कदम रखा और इंच इंच करके दरवाज़ा वापस बंद किया। उसकी कनपटियों में खून बज रहा था और दिल यूं धड़क रहा था जैसे उछलकर मुंह में आ जाएगा। उसकी टांगें कांप रही थी और हलक यूं सूख गया था कि थूक निकलने की कोशिश से भी नम नहीं होता था। सदा बेड पर पूर्ववत बेहोश पड़ा था, लेकिन अब उसकी सांसें अजीब सी आवाज़ कर रही थीं।
दबे पांव वो बेड से विपरीत दिशा में दीवार के साथ लगी वाल कैबिनेट के करीब पहुंची, जिस पर से बत्तीस इंच का टीवी पड़ा था और टीवी के बाजू में एक पीतल का भारी नक्काशीदार फूलदान पड़ा था। फूलदान में प्लास्टिक के नकली सजावटी फूल थे, जिन्हें निकाल कर उसने टीवी के ऊपर रखा। उसने गर्दन से पकड़कर फूलदान को उठाया और उसे अपने हाथों में तोला। फिर उसके साथ वो वापस बेड के करीब उसके सिरहाने पहुंची। उस घड़ी चांद आसमान में और चढ़ आया था और पहले से ज़्यादा चमकीला जान पड़ता था। चांद की रोशनी सदा पर यूं पड़ रही थी कि उसके सर पर कुछ बाल चांदी के तार जान पड़ते थे। नमिता ने गहरी सांस लेकर रोक ली, आंखें भींच ली और फूलदान वाला हाथ अपने सर से ऊपर उठा लिया। अप्पा वार, एक ही नपा तुला वार, लेकिन हाथ जैसे हवा में ही फ्रीज हो गया। उसने फिर गहरी सांस ली, आंखें खोली, फिर कोशिश की तो हाथ मुरझाए फूलों की डाली की तरह नीचे उसके पहलू के साथ लटक गया। हे भगवान, जो काम उसे मामूली बताया गया था वो एंड टाइम पर इतना मुश्किल कैसे हो गया? वार करने से भी ज़्यादा अहम बात ये थी कि वार से वो मर ही ना जाए। उसने ऐसा नपा तुला वार करना था कि वो मरे भी नहीं और नींद से भी ना जागे। कैसे होगा, कैसे होगा? जहन्नुम में झुलसे डॉक्टर का बच्चा और कमबख्त वकील भी, जिसकी बातों में आकर उसने वो हौलनाक काम करना कबूल किया था। बड़ी मेहनत से उसने फूलदान वाला हाथ फिर उठाया, लेकिन इस बार वो उसके कान से ऊपर न उठा। इस बार उसकी आंखें भिज जाने की जगह खुली थी और बाहर को फटी पड़ रही थी। उसने अपनी मुकम्मल हिम्मत जमा की और फूलदान का प्रचंड प्रहार उसकी खोपड़ी पर कर दिया। अजीब सी धप की आवाज़ हुई। उसका सर तकिए पर से तनिक उछला, वापस ढेर हुआ और निश्चेष्ट हो गया। आवाज़ करती नाक से निकलती उसकी सांस तक गई। मर गया? हे भगवान! उसने फूलदान को दूसरे हाथ में रखा, नीचे झुककर कंबल में हाथ डाला, उसकी कलाई ढूंढकर नब्ज टटोली। नब्ज उससे नहीं मिली, लेकिन तभी वो हौले से कुनमुनाया। उसकी जान में जान आई। उसने फिर नब्ज टटोली। इस बार नब्ज उसे मिली। उसने चैन की सांस ली। वो लपक कर वहाँ से निकली, बाजू के बेडरूम में पहुँची, आगे उसके अटैच्ड बाथ में पहुँची और सिंक के सामने जाकर खड़ी हुई। उसने सिंक का नल चलाया और फूलदान को उसके नीचे रखा ताकि फूलदान पर लगा गाढ़ा खून पानी में घुलकर सिंक में बहने लगे। उसके कानों में फूलदान के वार की धप की आवाज़ गूंजी। जहन पर खून उगलती और तकिए को भिगोती खोपड़ी का अक्स उभरा, जिससे उसका जिस्म एक बार जोर से कांपा। उसने क्लोरोफॉर्म की राय दी थी, लेकिन कोठारी ने ये कहा था कि उसे खारिज कर दिया जाए क्योंकि क्लोरोफॉर्म की तीखी गंध बहुत देर तक माहौल में बसी रहती थी। उस बीच बदकिस्मती से वहाँ कोई और आ जाता तो उससे वो समझ सकता था कि सदा पर वार होने से पहले उसे क्लोरोफॉर्म सुंघाया गया था।
कोई बेहोशी की दवा? उसका पता पोस्टमार्टम से लग सकता था, इसलिए किसी बाहरी चीज़ से सर पर भरपूर वार जो कि उसने किया था। खोपड़ी चटक गई हो तो? उसने कोठारी से पूछा। नो प्रॉब्लम, मोटर बोट के किनारे से टकरा कर चटकी। वजह? बहुत बड़ी मछली पकड़ में आ गई थी, सदा बोट पर ना खींच सका, मछली ने उसे खींच लिया और सर बोट के किनारे से जा टकराया। पानी की धार के नीचे फूलदान पर से खून बिल्कुल धुल गया था, फिर भी उसने उसे रगड़ रगड़ के धोया, लिक्विड सोप से मल मल के धोया और आखिर में तौलिया से उसे मुकम्मल तौर पर सुखाया। अपने उस अभियान से वो पूरी तरह से संतुष्ट हुई और वापस मास्टर बेडरूम में लौटी। फूलदान जगह पर रखा और टीवी पर से उठाकर फूल पूर्ववत उसमें सजाए। उसने घूम कर बेड पर निगाह डाली तो अपेक्षा अनुसार वहाँ कोई हलचल ना पाए। उसका जी चाहा कि वो करीब जाकर एक बार फिर उसकी नब्ज़ वगैरह टटोले, लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा पाई। कुछ क्षण बुत बनी वो खड़ी रही, फिर उसने निश्चय किया। इस भरपूर कोशिश के साथ कि बेड की ओर उसकी निगाह ना उठे, वो खिड़की पर पहुंची और उसने उस पर भारी पर्दे खींच दिए। कमरे में चांद की रोशनी आना बंद हो गई और वहाँ अंधेरा छा गया। अब उसने चैन महसूस किया। इस बार उसने कंबल को सरका कर उसकी अपनी और की कलाई नंगी की और फिर नब्ज टटोली। शुक्र। वो वापस बगल के बेडरूम में पहुंची। वहाँ के वार्डरूम में से उसने कैनवस का एक बहुत बड़ा बैग निकाला, जो उस किस्म का था जिसमें क्रिकेट के खिलाड़ी अपने बैट वगैरह रखते थे, लेकिन लंबाई में उनके बैग से कहीं बड़ा था। उस बैग के साथ वो मास्टर बेडरूम में पहुंची। उसने उसे दरवाजे के करीब फर्श पर डाल दिया। एक उड़ती निगाह फिर बेड पर डाली, जहाँ सब खैरियत थी, और बाहर निकली। अपने पीछे उसने हौले से दरवाज़ा बंद किया और सीढ़ियाँ उतरने लगी। अपने हिस्से का तकरीबन काम उसने कर दिया था, अलबत्ता एक काम बाकी था, लेकिन उसकी कभी अभी कोई जल्दी नहीं थी, बहुत टाइम था। अब उसने हर हाल में सुबह तक जागते रहना था। उसने नीचे की तमाम बत्तियां बुझाई और किचन में गई। वहाँ अंधेरे में ही उसने ढेर सारी कॉफ़ी बनाई और उसे एक थर्मस में और एक मग में भरा। दोनों चीज़ों के साथ वो ड्राइंग रूम में पहुंची और एक सोफे पर ढेर हुई। थर्मस उसने एक साइड टेबल पर रख दिया और मग में से कॉफ़ी चुसकने लगी। बार बार उसकी निगाह परे बार की तरफ उठती थी, लेकिन वो जानती थी कि ड्रिंक वो नहीं ले सकती थी। थोड़ा सा भी नशा उसे नींद के हवाले कर सकता था, जो कि हरगिज़ नहीं होना चाहिए था। कॉफ़ी ख़त्म हुई तो उसे एहसास हुआ कि सचेत होने की जगह उसे ऊँघ आने लगी थी। वो उठकर ड्राइंग रूम में टहलने लगी। टहलते हुए वो एक बार खिड़की के करीब पहुंची तो उसने देखा कि मिसेस रोटोलो के कॉटेज की बत्तियां तब भी जल रही थीं। उसकी कलाई घड़ी के मुताबिक उस वक्त ढाई बजने को था, जबकि पाँच बजे उसने उठ भी जाना था। दिन में सोती होगी। उसने सिगरेट सुलगा लिया और खिड़की के करीब एक कुर्सी घसीट कर बैठ गई। तीन बजे मिसेस रोटोलो के कॉटेज की बत्तियां बुझी। वो कुर्सी पर से उठी और ऊपर पहुंची। सदा अचेत पड़ा था और उसके होश में आने के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे थे।
उसने उसकी नब्ज चेक की, उसे हिलाया डुलाया, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ। गुड। वो वापस नीचे लौटी। इस बार किसी सोफे पर ढेर होने की जगह उसने अपने कंधों के गिर्द एक शॉल लपेटी और टेरेस पर पहुंची। सब तरफ अंधेरा था। कभी टहलते, कभी ठिठकते, कभी बैठते, ना जाने कितना टाइम उसने वहाँ गुजारा। पूर्व निर्धारित टाइम से पहले ऊपर के दो फेरे उसने और लगाए। हर बार उसने सदा को पूर्ववत अचेत पाया। आखिरकार वो ड्राइंग रूम में पहुंची, जहां उसने थर्मस की बची कुची कॉफ़ी मग में उठेली और उसके साथ एक सोफे पर ढेर हुई। फिर एकाएक उसे पहली मंजिल से आते कदमों की आहट सुनाई दी। वो संभल कर बैठ गई। बाजू की सीढ़ियों के रास्ते वो ऊपर पहुंच चुका था। वो अपने स्थान से उठी और झपट कर ड्राइंग रूम की सीढ़ियों के दहाने पर पहुंची और सांस रोके कान खड़े किए सुनने लगी। तब तक ऊपर कदमों की आहट बंद हो चुकी थी और कैसी भी आवाज़ ऊपर से नहीं आ रही थी। फिर एक धप की आवाज़ हुई। शायद सदा के पांव फर्श से टकराए थे। वो अचेत शरीर को कैनवस के बैग के हवाले कर रहा था। ज़रूर यही बात थी, लेकिन थोड़ी देर बाद किसी चीज़ के फर्श पर घसीटे जाने की आवाज़ हुई, जो कि अब भारी हो गई, कैनवस के बैग की ही हो सकती थी। फिर घसीटे जाने की आवाज़ बंद हो गई और बाजू की सीढ़ियों की, जो कि लकड़ी की थी, चरमराने की आवाज़ आई। वो भारी बैग उठाए सीढ़ियाँ उतर रहा था। वो सीढ़ियों पर से हटी और जल्दी से ड्राइंग रूम को पार करके ग्लास डोर पर सांस रोके शीशे से पास सामने झांकती इंतज़ार करने लगी। अंधेरे में एक साया प्रकट हुआ, जो कि कोठारी के सिवाय कोई नहीं हो सकता था। वो सर पर सफ़ेद रंग की नेवी के कप्तानों जैसी पीक कैप पहने था, जो कि इतवार को फिशिंग के लिए निकलते वक्त सदा का ट्रेडमार्क बन चुकी थी। कंधे पर कैनवस का बैग ला दे बीच पर चलता वो प्राइवेट पायर की तरफ बढ़ रहा था, जहाँ की सदा की मोटर बोट बंधी हुई थी। उस वक्त अंधेरे वातावरण में धुंध सी छाई हुई थी, जिसकी वजह से पायर की तरफ बढ़ता वो उसे दूर तक दिखाई देता ना रह सका। उसने दरवाजे की चिटकनी गिरा कर उसे खोला और बाहर टेरेस पर कदम रखा। तेज़ कदमों से उसने टेरेस को पार किया, उधर की रेलिंग पर पहुंची और आंखें फाड़ फाड़ कर सामने देखने लगी। उसी घड़ी हवा की वजह से कोहरा सामने से थोड़ा छटा। उसे वो पायर पर दिखाई दिया। उसके देखते देखते उसने कंधे पर से बैग उतारा और पायर पर रख दिया। फिर वो उसे दिखाई देना बंद हो गया, क्योंकि कोहरे की चादर लौट आई थी। वो ज़रूर बोट में उतर गया होगा। ज़रूर वही बात थी, क्योंकि तभी उसे बोट के शक्तिशाली इंजन के गरजने की आवाज़ आई। फिर आवाज़ धीमी पड़ी। बोट समुद्र की छाती पर दौड़ रही थी। उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। पाँच बज के दो मिनट। वो वापस ड्राइंग रूम में लौटी और बाजू की खिड़की पर पहुंची। कोहरे के बावजूद उसे मिसेस रोटोलो के कॉटेज में रोशनी का भास मिला। नए दिन की शुरुआत हो चुकी थी।
उसने दो तीन बत्तियाँ जलाई और किचन में पहुँची। वहाँ उसने बिजली की केतली में चाय के लिए पानी भरकर उसे ऑन पर छोड़ा ऊपर पहुँची। झिझकते डरते उसने मास्टर बेडरूम में कदम रखा। उसकी ट्यूबलाइट ऑन की। उसकी अपेक्षा के अनुसार बेडरूम खाली था। वो बेड के करीब पहुँची। जो तकिया पिछली रात खोपड़ी से बहे खून से भीगा था, वो वहाँ नहीं था। कोठारी ने समझदारी का काम किया था, जो कि समुद्र में गर्क करने के लिए उस तकिए को साथ ले गया था। उसने बारीकी से बेड और कंबल का मुआयना किया तो पाया कहीं खून का धब्बा कुछ मौजूद नहीं था। गुड। उसने स्टोर से लाकर बेड पर नया तकिया रखा, खिड़की पर पड़ा भारी पर्दा वापस सरकाया, फिर लाइट ऑफ करके नीचे पहुंची। केतली में पानी उबल रहा था। उसने चाय तैयार की और वहीं बैठकर चुस्कियाँ लेने लगी। अब तक सब कुछ ठीक था, ऐन कोठारी की स्कीम के मुताबिक। उसने चाय ख़त्म की और उठकर खड़ी हुई। अब उसे अपने हिस्से का बचा हुआ काम करना था। साढ़े छः बजे तक कोहरा बिल्कुल छट चुका था और भोर के बाद की धूप निकलने लगी थी। पंद्रह मिनट तक वो नाइट ग्लासेस की मदद से एक खिड़की के पर्दे के पीछे छुपकर समुद्र का और बीच के दाईं ओर के पहलू का नज़ारा करती रही थी। उस काम को उसने तभी तिलांजलि दी थी जबकि समुद्र से किनारे की तरफ खामोशी से तैरता एक साया उसे दिखाई दिया था। साये की नंगी पीठ पर एक गठरी सी बंधी थी जो कि उसके कोठारी होने की चुगली करती थी। आखिर बोट से किनारे तक उसने तैर कर ही तो आ पहुंचना था। गठरी यकीनन वाटरप्रूफ थी, उसमें उसके कपड़े थे। किनारे पहुंचकर साया कुछ कदम बीच की रेत में चला था और फिर पेड़ों के झुरमुट में गुम हो गया था। टेरेस के बाजू से वो उस पर से नीचे उतरी और झाड़ियों और पेड़ों के बीच बनी पगडंडी पर से गुजरती मिसेस रोटोलो के केबिन की ओर बढ़ी। उसके करीब पहुंचने से पहले ही मिसेस रोटोलो ने किचन के बाजू का दरवाज़ा खोल दिया और मीठे स्वर में बोली, hello, good morning. Good morning Mrs Rotolo. मैं तुमको आता देख पहले से डोर ओपन करके रखा, नॉक नहीं करना पड़ा, नो? यस। वो दोहरे बदन और ठिकने कद वाली कोई साठ साल की औरत थी जो उस वक्त एक टखनों तक आने वाला गाउन और उस पर एक सामने से खुला पुलोवर पहने थी। उसके बाल तमाम के तमाम सफ़ेद थे जिन्हें उसने एक जूड़े की सूरत में पीछे बांधा हुआ था। उस उम्र में भी उसकी निगाह बिल्कुल ठीक थी, अलबत्ता पढ़ने के लिए चश्मा इस्तेमाल करती थी। I am sorry Mrs Rotolo, मैं आपको सुबह सुबह डिस्टर्ब करने के लिए आई हूँ। बैठो तो मैं अभी चाय बनाकर लाता। वो किचन में गई और चाय की ट्रे के साथ लौटी। वो नमिता के सामने बैठ गई। उसने उसे चाय सर्व किया और दूसरा कप खुद ले लिया। कैसे आना सकता? मिसेस रोटोलो, इलाके की हाउसवाइफ ने रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के तौर पर 24 जनवरी को एक क्राफ्ट्स बाज़ार और फूड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज़ किया है। मैं उसकी मैनेजिंग कमेटी पर हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप मेरे साथ उसमें हिस्सा लें। ये कैसे होना सकता? I am much too old, किधर जाता नहीं। फिर क्या हुआ? टाइम पास समझ कर ही अगर आप टाइम पास करता ना, इधर रॉकिंग चेयर पर विंडो के सामने बैठता और ओशन को वॉच करता, बुक्स पढ़ता, पीरियोडिकल्स पढ़ता, वंस अ वाइल टीवी भी देखता। हो, So I may better be excused. ठीक है, आपकी मर्जी। हाँ, अभी उस इवेंट में टाइम है, इसलिए अभी कमिट करना मुश्किल। तो मेरे को बाय ट्वेंटी बोलेंगा तो देखेंगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। आपको क्या पसंद है सारा दिन आप क्या करती हैं? आप बुक्स पढ़ती हैं? नहीं, मुझे ओशन देखना बहुत पसंद। Your husband also loves ocean? हाँ, not ocean Mrs Rotolo, fishing. अब मछली समुद्र में है तो समुद्र में तो जाना पड़ेगा ना। बरोबर बोला। एवरी संडे कभी मिस नहीं करता। आज भी अर्ली मॉर्निंग गया। अच्छा, आपने देखा? बरोबर देखा। तुमको नहीं मालूम? नहीं, वो मैं देर से सोकर उठी थी। ओ, आपने आज सुबह देखा मिस्टर पुणेकर को अपनी बोट पर समुद्र में जाते? बरोबर। कितने बजे? मतलब I mean time, departure time. हाँ, टाइम बोले तो same as always, five o'clock. उधर वो अपना मोटर बोट का इंजन स्टार्ट किया, इधर मैं वॉल क्लॉक को लुक किया तो क्लॉक पाँच बजा रही थी। हम्म, यस, बट मैं देखा आज तुम्हारा हस्बैंड सामान का काफ़ी बड़ा लोड साथ लेकर गया, ऐसा काहे वास्ते? नमिता का दिल जोर से उछला। बड़ा लोड? आपको कैसे मालूम? हैंड में लेने की जगह शोल्डर पर लेके वॉक करता था। बिग लोड, तभी तो शोल्डर पर। नो? हाँ हाँ, यस यस, वो क्या है ना कि मोटर बोट पर जो खाने पीने का डब्बा बंद सामान स्टोर करके रखा जाता है, वो बोलते थे कि उसमें काफ़ी कुछ ख़त्म हो चुका था कल, इसलिए ख़रीद कर लाए ना बहुत सारा सामान। ओ आई सी, इस वास्ते बिग लोड। हाँ, आज सुबह फिशिंग को तो बहुत लोग निकले होंगे, मेरे हस्बैंड की तरह और लोगों को भी आपने निकलते देखा होगा। हाँ, बोट्स का आवाज़ सुना, मीनिंग अर्ली मॉर्निंग बहुत फिशिंग का शौकीन समुद्र में गया। देखो, खाली तुम्हारा हस्बैंड गया ऐसा तो नहीं, उसका प्राइवेट पैर होना सकता ना, तो इधर से दिखाई देता इस वास्ते। स्विमिंग के लिए भी बहुत लोग निकले होंगे। नो, कोई भी नहीं, टू कोल्ड फॉर स्विमिंग। मेरे को एक भी स्विमर आज पानी में जाता नहीं दिखाई दिया। शायद धुंध की वजह से। छः बजे धुंध किधर था? अभी तुम्हारे इधर आने तक मैंने कोई स्विमर ना ओशन में जाते देखा ना लौटते देखा। लौटते भी नहीं? हाँ, किसी को तो देखा होगा। No, zero score this morning. I see. उसका मतलब था कि जैसे उसने पड़ोसी को फिशिंग के लिए अपनी बोट पर सवार होकर समुद्र पर जाते देखा था, वैसे कोठारी को तैर कर वापस लौटते नहीं देखा था। मन ही मन उसने चैन की लंबी सांस ली, या शायद सामने से वो बोली, आपने किसी स्विमर को इसलिए नहीं देखा था कि क्योंकि आप टाइपिंग में बिजी थी? टाइपिंग में? हाँ, जब मैं इधर आ रही थी तो मैंने टाइपिंग की आवाज़ सुनी थी, इसलिए।
बट मैं तो टाइप करता नहीं, मेरे पास टाइपराइटर किधर? बोले तो तुम अपने फ्रेंड के टाइपराइटर का आवाज़ सुना। मेरा फ्रेंड? नमिता का दिल धड़का। वो जो उधर तुम्हारा टेरेस पर तुम्हारे साथ ड्रिंक्स में कंपनी करता। मेरे साथ? तुम्हारा हस्बैंड का साथ भी। Sometimes with your husband, sometimes without your husband, no? हाँ वो मिसेस रोटोलो, वो मेरा नहीं, मेरे हस्बैंड का फ्रेंड है। ओ हस्बैंड का फ्रेंड, मैं सोचा आपने गलत सोचा। ओ I am sorry for that. मेरे को ये बोलने का था कि टाइप वो कर ना सकता, इधर कम आता है बट जब आता टाइपराइटर बजाता। अच्छा वो नॉवल लिख रहे हैं। ओ अच्छा, वो राइटर है? नहीं, वकील है, एडवोकेट। लिखने का शौक़ है तो इसलिए नॉवल लिखने की कोशिश कर रहे हैं पहली दफ़ा। आई सी, इसी वास्ते जोश जास्ती। लास्ट नाइट तो अक्खा टाइम टाइपराइटर बजाता था, अभी सुबह उठा तो तब भी बजाता था, अभी भी बजाता है, अभी देखता। उसने चाय का कप खाली किया और उठकर बेडरूम में गई। नमिता खामोशी से उसके पीछे वहाँ पहुँच गई। वृद्धा ने बेडरूम की खिड़की खोली और उसके पार कोठारी के कॉटेज की ओर झांका, जिसकी बत्तियाँ चल रही थी। उसके छोटे से कॉटेज की उधर की खिड़की खुली थी और पर्दे के बीच में से थोड़े थोड़े आजू बाजू सरके हुए थे। उनमें से भीतर कोठारी नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन टाइपराइटर की आवाज़ वहाँ तक बराबर पहुँच रही थी। कुछ समय के बाद टाइपराइटर बजना बंद हो गया और वो दो तीन बार खिड़की के आगे से गुजरा। भीतर की रोशनी की वजह से हर बार पर्दे पर उसकी परछाई पड़ी। ऐसे ही करता, वृद्धा बोली। थोड़ा टाइम टेपराइटर बजाता, फिर टहल टहल के सोचता, फिर बजाता, फिर सोचता। अभी मेरे को मालूम पड़ा कि काय वास्ते सोचता, मर्डर मिस्ट्री लिखता, प्लॉट बनाता होगा, कल होगा नाइट, ऐसे ही करता था। नमिता ने अपने हिस्से का जो आखिरी काम करना था वो हो चुका था। इस बात की तस्दीक हो चुकी थी कि कोठारी सारी रात टाइपराइटर खटखटाता अपना नॉवल लिखता रहा था और उस वक्त भी वो ही काम कर रहा था। जिस वक्त टाइपराइटर की आवाज़ नहीं आती थी उस वक्त गवाह खुद कहता था कि सोचता था कि आगे की स्टोरी सेट करता था। गुड। उसे मिसेस रोटेलो को चाय के लिए thank you बोला, विदा ली और वापस लौटी। बीच के खामोशी के वक्फे की बाबत उसने कोठारी को राय दी थी कि वो टेप रिकॉर्डर में टाइपिंग की आवाज़ भर ले और उसको चलता छोड़कर सुबह अपना अभियान पर वहाँ से निकले। यूँ बाजरिया टेप रिकॉर्डर मिसेस रोटोलो को तब भी टाइपराइटर की आवाज़ सुनाई देती जबकि वो वहाँ ना होता और वो समझती कि वो वहीं था और लगातार टाइप कर रहा था। उस राय को कोठारी ने यह कहकर खारिज कर दिया था कि टाइप रिकॉर्डर में कोई नुक्स पैदा हो सकता था, वो बंद हो सकता था, बीच में बिजली जा सकती थी, कोई भीतर टाइपराइटर बजता पाकर उससे मिलने की खातिर या किसी और वजह से दरवाज़ा खटखटा सकता था।
आधे रास्ते में वो ठिठकी। उसने घूमकर कोठारी की खुली खिड़की की तरफ देखा। उसका जी चाहा कि वो दौड़ कर वहाँ पहुँचे और कोठारी से लिपट जाए, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकती थी। कोठारी का हुक्म था कि आइंदा कुछ दिनों के लिए वो एक दूसरे से नहीं मिलेंगे। आइंदा कुछ दिनों के लिए वो उसकी बाहों में नहीं समा सकती थी, उसे छू नहीं सकती थी, उससे प्यार नहीं पा सकती थी, उसको प्यार नहीं दे सकती थी। उसने तब तक उससे दूर रहना था जब तक उसको उस दूरी को ख़त्म करना मुनासिब ना लगे। उस घड़ी बड़ी शिद्दत से उसे एहसास हुआ कि वो कितनी तन्हा थी। तो इस नॉवल का अगला भाग है ग्रैंड मास्टर, जो कि मैंने पहले से ही रिकॉर्ड करके मतलब यूट्यूब चैनल पर और पॉडकास्ट पर डाला हुआ है, तो मैं उसका लिंक आपको नीचे दे रही हूँ, तो आप वहाँ से सुन सकते हैं। नमस्कार।